हेलो एवरीवन, मैं हूं Anil Patidar, Magnet Brains Hindi में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको क्या पढ़ाने वाला हूं, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं कक्षा आठवीं के सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत हमारा जो विषय है दोस्तों वो क्या है, वो है नागरिक शास्त्र। और नागरिक शास्त्र के अंतर्गत हम लोग बात करेंगे धर्मनिरपेक्षता की समझ, जो हमारा अध्याय नंबर दो है। यूनिट एक चल रहा है दोस्तों, ये इकाई एक चल रहा है जिसका अध्याय नंबर दो की मैं बात कर रहा हूँ। इसमें हम लोग आज करने वाले हैं complete chapter revision. Complete chapter revision में हम लोग क्या पढ़ेंगे, हम लोग पूरे एक साथ पूरे चैप्टर का रिवीजन करने वाले हैं, जो कि बड़े ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो बने रहिए मेरे साथ जब तक कि ये कंप्लीट चैप्टर पूरा ना हो जाए। समझते हैं एक एक करके। दोस्तों, धर्मनिरपेक्षता की समझ से क्या मतलब है, धर्मनिरपेक्षता का मतलब क्या होता है, इसको हम लोग कुछ कहानी के माध्यम से पहले समझने की कोशिश करेंगे। हो सकता है कि आपको एक कहानियाँ आपको इसमें समझ में ज़्यादा आ जाए, हो सकता है कि कहानियों के माध्यम से हमें थोड़ा सा जल्दी समझ में आ जाए चीज़ें कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ या NCERT आपसे क्या बात करना चाह रही है। फ़र्ज़ करो कि आप जिस देश के रहने वाले हो, आपको उसी देश में रूम रेंट पे या घर रेंट पे लेने जाओ तो वो देश के लोग आपको मना कर देते हैं, यानी आप ही के देश के लोग मना कर दे। फ़र्ज़ करो कि आप भारत में ही हो, हालांकि भारत में ऐसा तो नहीं होता है, लेकिन फ़र्ज़ करो कि आप भारत में हो और भारत के आप नागरिक भी हो, भारत के नागरिक होने की वजह, लेकिन आप उस धर्म से बिलोंग करते हो जिस धर्म के लोगों की संख्या इस देश में बहुत कम है, और साथ ही साथ हो सकता है कि इस देश के लोगों के अंदर उस धर्म के प्रति थोड़ा सा गलत धारणा है। मान लो तो मान लो आप किसी भी दूसरे बड़ा धर्म, अब भारत में बड़ा धर्म कौन सा है, भारत में बड़ा धर्म हिंदू है, और भारत में अक्सर दो ही धर्मों के बीच में लड़ाई चलती है, हिंदू और मुस्लिम्स। मान लो आपसे मैं कह दूं कि मुस्लिम जो व्यक्ति है, अभी तो हमारे देश में काफ़ी संख्या है, लेकिन मान लो बहुत कम संख्या मान लो रहते, मान लो एक करोड़ से भी कम लोग अगर मुस्लिम रहते तो वो बहुत छोटे अल्पसंख्यक कहलाते। ऐसे में अगर कोई भी मुस्लिम कहीं और जाकर के किसी हिंदू हिंदू आदमी के पास जाकर बोलता है कि मुझे घर किराए से चाहिए किसी शहर में, तो हो सकता है वहाँ लोग बोले कि नहीं, हम मुस्लिम मुस्लिमों को इस घर नहीं प्रोवाइड करते, हम लोग नहीं देते रेंट पे। तो आपको कैसा लगेगा कि यार मेरे देश में मुझे ही घर नहीं दिया जा रहा है, जबकि मेरा देश तो सेक्युलर है, उसके बाद भी नहीं, धर्मनिरपेक्ष देश होते हुए भी यहाँ नहीं दिया जा रहा है। वैसे ही मान लो यूएसए का एग्जाम्पल ले लो, यूएसए में बहुत, अब भारत में तो क्या आपने जन्म लिया तो आप भारतीय हैं, लेकिन मान लो आप यूएसए चले गए और यूएसए में मान लो कोई मुस्लिम या हिंदू व्यक्ति जो है वो यूएसए में चला जाता है, हिंदू मुस्लिम कोई भी जा सकता है, यूएसए में जाकर के नौकरी वोकरी कर रहा है और यूएसए में जाकर के उसने क्या ले लिया, उसने वहां पर नागरिकता ग्रहण कर ली, मान लो उसने सिटीजनशिप ले ली। अब वो अगर सिटीजनशिप लेता है यूएसए में तो वो क्या कर सकता है, वो घर ले सकता है, सब कुछ कर सकता है। क्योंकि आपको पता है कि यूएसए में किस प्रकार के धर्म की संख्या ज़्यादा है। दोस्तों यूएसए में क्रिश्चियन लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा है, जबकि हिंदू और मुस्लिम जो धर्म है वो वहाँ पर माइनॉरिटी में रहेंगे, मतलब वो वहाँ पर अल्पसंख्यक रूप में रहेंगे। ऐसे में क्या होगा कि जिस देश में जिस धर्म की संख्या ज़्यादा होगी, हो सकता है कि उस धर्म के लोगों के पास में ही सत्ता भी हो, और ऐसे में क्या हो सकता है कि वो लोग भेदभाव करना शुरू कर दें। फॉर एग्जाम्पल, ये जो मुस्लिम कम्युनिटी आपको यहाँ दिख रही है, या मैं यहाँ हिंदू भी लिख सकता हूँ, दोनों के दोनों माइनॉरिटी ही कहलाएंगे। यूएसए में तो दोनों क्या है, अल्पसंख्यक है, ये हिंदू है और ऊपर जो है मुस्लिम्स है। इन दोनों में से कोई भी एक जो है अमेरिका का नागरिक भी है, नागरिक भी बन गए, उसके बाद भी आपको अमेरिका में, यूएसए में घर रेंट पे लेने जा रहे हो, क्योंकि घर ज़्यादातर किन के पास में, ये क्रिश्चियन लोगों के पास में है। क्रिश्चियन लोगों ने कम्युनिटी बना ली और बोल दिया कि नहीं यार हम लोग दूसरे धर्म वालों को नहीं देंगे घर, तो आपको वहाँ पर घर रेंट पे नहीं दिया, फिर आप कहाँ जाओगे? तो अगर आपको अपने ही देश में, अपने ही देश मतलब जिस देश के आप नागरिक है उसके बाद भी आपको घर नहीं मिलता है, तो फिर कैसे, फिर आपको कैसा लगेगा? तो धर्मनिरपेक्षता दोस्तों इसी प्रकार की कोई चीज़ है। दोस्तों आपको पता है कि भारत में कोई भी व्यक्ति बाहर से घूमने भी आता है तो हमारे देश में कोई भी होटल वाला उसको रूम दे देता है। तो जब दूसरे देश से आने वाले लोगों को हम लोग रूम दे देते हैं, ये नहीं देखते कि वो कौन से धर्म का है क्या है। तो हमारा धर्म बहुत अच्छा धर्मनिरपेक्षता का उदाहरण है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि अमेरिका में ऐसा होता होगा, मैं तो एक एग्जाम्पल के तौर पर बोल रहा हूँ, जबकि अमेरिका में भी ऐसा नहीं होता। ज़्यादातर अमेरिका में भी बहुत अच्छा माहौल है, वो भी एक धर्मनिरपेक्ष देश ही है। लेकिन कभी कभार क्या होता है, कुछ घटनाएं ऐसी हुई अमेरिका के साथ जिसको लेकर के उसको कुछ धर्मों से बड़ी समस्या है। तो कुछ क्रिश्चियन लोगों को यानी ईसाइयों को कुछ धर्मों से ऐसी समस्या रहती है। ये एक देश की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, ये दुनिया के लगभग सारे देशों में कहीं ना कहीं धर्म से संबंधित लड़ाइयाँ चल रही है। इवन कहीं कहीं तो एक ही धर्म को लेकर एक ही धर्म वाला भी आपस में लड़ रहे हैं। तो लोगों की धारणा यह थी ना कि अलग अलग धर्मों की होने की वजह से लड़ाइयाँ होती है, तो कुछ देश तो ऐसे हैं जहाँ पर एक ही धर्म होने के बाद भी, सेम धर्म होने के बाद भी लड़ाइयाँ चल रही है। इसका मतलब यह है कि लड़ाइयाँ किसी धर्म से नहीं है, लड़ाइयाँ आपकी सोच की वजह से है, लड़ाइयाँ इंसानों की है, ये किसी धर्म की लड़ाई नहीं है। धर्म को तो हमने बीच में आड़ रखने के लिए कि हाँ धर्म को तो हमने आधार बना लिया कि बस इसके आधार पर लड़ रहे हैं, जबकि लड़ना तो हमें स्वयं ही होता है, धर्म थोड़ी लड़ रहा होता है, इंसान लड़ रहे होते हैं। अच्छा, धार्मिक संघर्ष की जब हम लोग चर्चा कर रहे हैं तो यहाँ पर एक और संघर्ष सुनने में आता है। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान हिटलर साहब ने भी ऐसा कुछ किया था। हिटलर को आप जानते हैं दोस्तों, जर्मनी का एक तानाशाह था, तानाशाह कह सकते हैं, प्रधानमंत्री थे वो, जर्मनी के प्रधानमंत्री थे ये। द्वितीय विश्व युद्ध इन्होंने करवाया था, इनका ही पूरा पूरा हाथ था उसमें, क्योंकि इनकी पूरी सोच थी कि मैं पूरे यूरोप पर कब्जा कर लूंगा। पोलैंड के पर आक्रमण करके इन्होंने द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत कर दी थी 1939 के आसपास, उन्नीस सौ उनचालीस में शुरुआत कर दी। और उसी उसी दौरान उससे पहले ही इन्होंने क्या किया, एक धर्म के लोगों से बड़ी इनको समस्या थी, पता नहीं किस प्रकार की इनको दिक्कतें थी उस धर्म से। उस धर्म का नाम था यहूदी। यहूदियों को इतना ज़्यादा इन्होंने परेशान किया था, परेशान क्या किया था, मौत के घाट उतार दिया था, मार दिया था सब बहुत सारे लोगों को, लाखों लोगों को ऐसे बंद कर दिया कुछ कमरों में, कुछ अंधेरे गुफाओं में, अंधेरे कमरों में, ताकि वो सीधा मर जाए। और कुछ कई सारे लोग उसमें से मर गए थे और बहुत सारे लोगों को उनने मतलब छोड़ना नहीं चाह रहे थे वो यहूदियों को, पूरा साफ करना चाह रहे थे, ऐसा उनका विचार था।
क्योंकि बचपन में जब वो चित्रकारी के लिए चित्रकार पेंटर बनना चाह रहे थे हिटलर साहब, तो यहूदी स्कूल में या कॉलेज में उनको दाखिला नहीं मिला था, ये बोल करके यहूदियों के लिए है केवल। तो वहीं उसी दिन से उनके दिमाग में यहूदियों के लिए थोड़ा सा क्रोध पैदा हो गया था या घृणा पैदा हो गई थी, जिसकी वजह से वो यहूदियों को मार रहे थे। इसका मतलब यह यहूदी जो है वो मासूम है, तभी तो इनको मारा गया है, तो जो मा, जिनको मारा जा रहा है वो मासूम है। लेकिन वहीं दूसरी ओर यहूदियों का दूसरा चेहरा भी हमारे सामने दिखाई देता है। दोस्तों, इजराइल नाम का एक देश है जहाँ जो यहूदियों का ही देश है। यहाँ यहाँ पहले मुस्लिम लोग रहते थे, लेकिन यहूदियों ने इस, इस इजराइल पर कब्जा कर लिया और मुस्लिम और ईसाइयों को वहाँ से भगाया, और भगाया नहीं मारा, बहुत ज़्यादा अत्याचार भी किया उसने इजराइल के यहूदियों ने। तो ये वही यहूदी है जिसको एक बार हिटलर ने मारा था, और वही यहूदी यहाँ आकर किसी और धर्म की ओर को मार रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है दोस्तों कि वो यहूदी यहाँ तो मार खा रहे थे और यहाँ मार रहे हैं? फर्क पड़ता है नंबर से। जिस देश में आपकी संख्या ज़्यादा है, आप बहुमत में हो, आप छोटे धर्म को दबा सकते हो, मार सकते हो। तो ये ऐसे कई देशों में देखने को मिलता है। दोस्तों, सऊदी अरब में पता है आपको, सऊदी अरब में अगर आप जाएंगे, अगर आप हिंदू हैं तो आप मंदिर वंदिर नहीं बना सकते। अगर बहुत सारे हिंदू भी है तो मंदिर बनाने का अलाउ नहीं किया गया। न ही क्रिश्चियन लोगों को गिरजाघर बनाने यानी चर्च बनाने का अधिकार दिया गया। वहाँ केवल मुस्लिम धर्म को ही राष्ट्र धर्म स्वीकार किया गया है और मुस्लिम धर्म से संबंधित ही मस्जिदें वगैरह बनाई जाती है। आपने सुना भी होगा मक्का मदीना जो पवित्र स्थान है मुस्लिम धर्मों के, वो भी आपको सऊदी अरब में ही मिलेंगे। तो सऊदी में ये सब अलाउ नहीं है। क्या अलाउ नहीं है? गैर मुसलमानों के लिए अनुमति नहीं है, ना तो मंदिर की अनुमति है और न ही गिरजाघर की अनुमति। हालांकि जल्द ही ये भी हो सकता है कि हो सकता है कि वहाँ की सरकार थोड़ी सी उदार हो जाए और मंदिर या और ये चर्च बनाने का अधिकार भी दे दे, लेकिन फिलहाल में वहाँ पर सिस्टम ऐसा है कि अनुमति नहीं मिलती है। इसका मतलब यह ऐसा क्यों होता है? क्योंकि सऊदी अरब में सबसे ज़्यादा जनसंख्या ही मुसलमान की है, मुस्लिम वहाँ पर बाहुल्य में। तो कुल मिलाकर के जो भी संघर्ष आपको धर्म के नाम पर दिखाई दे रहा है पूरी दुनिया में, वहाँ पर यह दिखाई दे रहा है कि बड़ा धर्म हमेशा छोटे धर्म के साथ अमानवीय व्यवहार कर रहा है। इसी वजह क्यों कर रहा है? क्योंकि उस देश का जो एक ही धर्म है वो देश उसी एक धर्म को फॉलो करते हैं, वहाँ की सरकार भी उसी धर्म को सपोर्ट कर देती है। इसी वजह से अब भारत में क्या होता है, भारत में बहुत सारे धर्म हैं। भारत में भी बहुत बड़ा एक धर्म है जिसका नाम है हिंदू धर्म, लेकिन उसके बाद भी हमारा देश इतना अच्छा है कि यहाँ धर्मनिरपेक्षता है और देश में ऐसा कभी होता नहीं है। क्या भारत में ऐसा होता है कि हम दूसरे धर्मों के लोगों को भगा देते हैं यहाँ से? आज तक इतिहास गवाह है भारत में कि हमने धर्म के नाम पर कभी किसी व्यक्ति को देश छोड़ने पर मजबूर नहीं किया। तो हो सकता है भारत की ही अपनी एक संस्कृति है या हमारी धर्मनिरपेक्षता है या यहाँ के लोगों का भाव है जो हम लोग इस तरह की भावनाएं नहीं रखते। राज्य वर्सेस धर्म क्या होता है? राज्य वर्सेस धर्म मतलब ऐसी सारी घटनाएं क्यों हो रही है? देखिए, सभी उदाहरण में एक धर्म के लोग अन्य धर्म के लोगों के साथ भेदभाव कर रहे हैं और ये घटनाएं तब ज्यादा बढ़ जाती हैं जब राज्य किसी एक धर्म को आधिकारिक रूप से मान्यता प्रदान करे। धर्म वर्सेस राज्य का मतलब ये है कि जब धर्म के साथ राज्य भी हो जाए कि मैं भी इस धर्म के साथ जुड़ा हुआ और किसी विशेष धर्म के साथ जुड़ जाए।
ऐसी घटनाएँ तब बढ़ जाती है किसी देश में दूसरे धर्म के लोगों के साथ अत्याचार की, जब जो बड़ा धर्म होता है ना, किसी एक विशेष धर्म को राज्य वहाँ की सरकार भी सपोर्ट करे, खुद आधिकारिक रूप में मान्यता प्रदान कर दे कि इस देश का एक ही धर्म होगा। जैसे आपको पता है दोस्तों, पाकिस्तान का पाकिस्तान का जो राष्ट्रीय धर्म उन्होंने नेशनल रिलीजन घोषित किया हुआ है, उसका नाम है मुस्लिम। मुस्लिम धर्म को उन्होंने राष्ट्रीय धर्म के रूप में घोषित किया गया है। तो जाहिर सी बात है कि पाकिस्तान में भी दूसरे जो गैर मुस्लिम लोग होते हैं, जैसे हिंदू और जो माइनर लोग होते हैं, अल्पसंख्यक होते हैं, उनके साथ अत्याचार तो हुआ ही होगा और बिल्कुल अत्याचार वहाँ पर हो ही रहा है और होता भी आया है। साथ ही साथ उनको न तो पढ़ने की अनुमति है, ज़्यादा पढ़ लिख भी नहीं पाते, इस वजह से बेचारे अपना जीवन जो है जिस तैसे करके जी रहे हैं, लेकिन फिर भी अपने धर्म को मान रहे हैं क्योंकि उनको यही सिखाया गया है कि आपके धर्म को नहीं छोड़ना है, क्योंकि यही तो जीवन जीने का तरीका है। अगर उसी को उसी को बदल दोगे तो फिर क्या मतलब, आप अपने धर्म को ही, ही नहीं रख पाए, आप अपने धर्म को ही संभाल नहीं पाए तो क्या कहेगा ज़माना, ऐसा कुछ उनके दिमाग में रहता है। तो इस, इसी वजह से आज भी कुछ हिंदू लोग अपने धर्म को बचाए हुए उस देश में हैं, पाकिस्तान में। वो चाहते हैं कि ऐसे पाकिस्तान, वो ये नहीं चाहते कि हिंदुस्तान आ जाए या ये नहीं चाहते कि पाकिस्तान छोड़ दे, क्योंकि उनका देश पाकिस्तान ही है, उन हिंदुओं का देश पाकिस्तान है। लेकिन उनका मानना है कि हम बदलाव पाकिस्तान में चाहते हैं, पाकिस्तान ही बदल जाए और पाकिस्तान में ये भावना फैल जाए कि वहाँ के मुस्लिम लोग उन हिंदुओं की हेल्प करें और उनको लगना चाहिए कि भाई अब तो बहुत समय हो गया है, भारत से आपको हो सकती है परेशानी, लेकिन आपके देश में रहने वाले हिंदू लोगों से क्यों हो सकती है, वो तो है पाकिस्तानी है ना। तो ऐसा उनको सोचना चाहिए। काश उनको भी बहुत अच्छी एजुकेशन मिल गई होती, पाकिस्तान के लोगों को बहुत अच्छे अच्छे टीचरों ने अगर उनको पढ़ाया होता तो शायद उनके मन में भी ऐसी भावनाएं नहीं रहती। कुल मिलाकर ये भाव ही है जो शिक्षा से आते हैं। क्या भारत में ऐसा है? तो भारत में बिल्कुल ऐसा नहीं है। मैं इस बात को खारिज करता हूँ, क्योंकि भारत में ऐसा क्यों नहीं? क्योंकि भारत में हमारे देश का जो हमारा राज्य है या सरकार है, ये किसी भी एक धर्म को आधिकारिक रूप से मान्यता प्रदान नहीं करता है। सभी धर्म बराबर है, सर्वधर्म संभव की भावना रखने वाले हैं हम लोग। नेक्स्ट है धर्मनिरपेक्षता क्या है। धर्मनिरपेक्षता क्या है उसको समझने से पहले हम लोग थोड़ा समझ लेंगे कि धर्मनिरपेक्षता से पहले हम लोग एक चीज़ समझने वाले हैं, उसका नाम है मौलिक अधिकार। ये मौलिक अधिकार क्या होते हैं और इन मौलिक अधिकारों के बारे में हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे कि ये क्या प्रोवाइड करते हैं, मौलिक अधिकार जो है ये किस तरह से हमारे लिए सहायक होती है, इनका फायदा क्या है मौलिक अधिकार होने का। ये ये न केवल राज्य की सत्ता से हमें बचाते हैं बल्कि बहुमत की निरंकुशता से भी बचाते हैं। मौलिक अधिकार क्या करते हैं? अच्छा, मौलिक अधिकार जो दिए गए हैं हमारे भारत के संविधान के भाग तीन के अंतर्गत अनुच्छेद नंबर बारह से लेकर अनुच्छेद नंबर पैंतीस तक दिए गए, ये तो आपको पता है। तो अनुच्छेद नंबर बारह से अनुच्छेद नंबर पैंतीस तक आपको क्या मिलेंगे? हमारे मौलिक अधिकार मिलेंगे। तो ये मौलिक अधिकार भाग तीन में है, ये भी आपको पता है। भाग तीन में जो मौलिक अधिकार है इसका फायदा क्या है? एक तो ये न केवल राज्य की सत्ता से हमें बचाते हैं। राज्य की सत्ता से कैसे बचाते हैं?
देखिए, हमारे हमारे देश के संविधान का आर्टिकल नंबर तेरह क्या बोलता है, अनुच्छेद नंबर तेरह क्या बोलता है। दोस्तों, आर्टिकल को अनुच्छेद बोलते हैं, तो जहां जहां मैं जब आर्टिकल बोलूं तो घबराना नहीं है, उसका मतलब अनुच्छेद ही होता है। तो आर्टिकल नंबर तेरह क्या बोल रहा है? आर्टिकल नंबर तेरह बोल रहा है दोस्तों कि मान लो सरकार, कोई सी भी सरकार हो, चाहे वो केंद्र सरकार हो चाहे वो राज्य सरकार हो, मान लो सरकार कोई भी ऐसा कानून बनाएगी, कोई भी ऐसा कानून बनाएगी जो लोगों के मौलिक अधिकार का हनन करता हो, कोई भी ऐसा कानून बनाएगी जो लोगों के मौलिक अधिकार से संगत नहीं हो या मौलिक अधिकार का हनन करता हो, तो ऐसे में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट यानी भारत की न्यायपालिका के पास ये अधिकार है कि वो ऐसे कानून को नल एंड वॉइड घोषित कर सकती है, वह ऐसे कानून को अवैध घोषित कर सकता है। तो देखो, अवैध घोषित कर दिया तो इसका मतलब है कि सरकार का जो कानून बनाया गया था वो काम नहीं कर रहा, सीधी सी बात है। इसका मतलब ये है कि सरकार जो राज्य की जो सत्ता है उसके दुरुपयोग से हमें बचाते हैं। कुल मिलाकर के मौलिक अधिकार में इतनी सारी पावर है। तो यहाँ तो आप पहला पॉइंट समझ गए होंगे। आप दूसरे पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। दूसरा पॉइंट क्या बोलता है, इसके साथ साथ बल्कि बहुमत की निरंकुशता से बचाते हैं। बहुमत की निरंकुशता से कैसे बचाते हैं दोस्तों? अनुच्छेद नंबर अनुच्छेद नंबर उनतीस और अनुच्छेद नंबर तीस, इन दोनों में एक अधिकार दिया गया है। ये अधिकार बात करता है अल्पसंख्यकों के अधिकार, अल्पसंख्यकों के अधिकार, अल्पसंख्यकों के अधिकार की बात करता है। अब अगर मैं आपसे बोलूं कि अल्पसंख्यकों को अधिकार दिया गया, अल्पसंख्यकों को उनके शैक्षणिक संस्थान खोलने का अधिकार दिया गया है, बहुसंख्यक, इसका मतलब यह है कि भारत में सभी धर्म समान हैं और कोई भी धर्म बड़ा या छोटा नहीं है, सबको बराबर बराबर अधिकार दिए गए। जब सबको बराबर अधिकार दिए, इसका मतलब बहुमत वाला जो जो दल है, बहुमत वाला जो धर्म है, उसकी निरंकुशता से बचा सकते हैं। अब बहुमत का मतलब केवल धार्मिक धर्म वाला बहुमत नहीं हो सकता है। बहुमत का मतलब ये भी हो सकता है कि हो सकता है कि पार्लियामेंट की बहुमत की बात कर रहा हूँ कि ये बल्कि बहुमत की निरंकुशता से बचाते हैं। बहुमत की निरंकुशता का एक वाक्य हमने समझ लिया, एक पक्ष समझ लिया कि चलो हिंदू धर्म बहुमत में है तो बहुमत की निरंकुशता से बचाने के लिए आर्टिकल उनतीस तीस है। दूसरा, बहुमत की निरंकुशता का मतलब ये भी होता है कि हमारे जो लोकसभा है ना दोस्तों, लोकसभा में किसी पार्टी को बहुमत मिलता है तभी तो सरकार बनाती है वो। लेकिन बहुमत दल वाली सरकार को ये पता होना चाहिए कि बहुमत होने का मतलब ये नहीं है कि आप मन माफिक कानून बना सकते हो, मन माना कानून या मनमाने फैसले नहीं ले सकते। आपको फैसले तब भी वही लेने हैं जो सर जनता के हित में हो। इसका मतलब ये है कि भले आपको सारी की सारी पाँच सौ सीटें भी एक ही पार्टी को आ जाए और उस पार्टी में दूसरे धर्म के एक व्यक्ति भी ना हो, उसके बाद भी वो बहुमत वाली सरकार निरंकुश नहीं हो सकती, क्योंकि उस पर अंकुश लगाने के लिए सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट बैठा हुआ है। हम लोग हमारे मौलिक अधिकार को बचाने के लिए सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जा सकते हैं। आर्टिकल 32 बहुमत की निरंकुशता से तो बचाता है। आर्टिकल 32 बोलता है यदि किसी व्यक्ति के साथ गलत हुआ है तो कहीं ना कहीं वो कहाँ जा सकता है, सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर सकता है, पीआईएल फाइल कर सकता है। दोस्तों पीआईएल फाइल का मतलब क्या होता है, जनहित याचिका। आप सीधा याचिका लगा दो कि भाई ये गलत हो रहा है, सरकार गलत कर रही है, तुरंत सरकार के खिलाफ फैसला देना पड़ेगा। और कई बार ऐसा हुआ है कि चीज़ों को बंद करना पड़ा है। दोस्तों आपको पता है कई बार धर्म से संबंधित मामले तो वैसे ही बहुत होते हैं, धर्म जाति के संबंधी मामले जब भी आते हैं तो सर जो सुप्रीम कोर्ट होती है हमारे साथ होती है। दोस्तों आपको पता है ना कई बार मूवी वगैरह जो बनाते हैं डायरेक्टर लोग, फिल्मी दुनिया से सब लोग जुड़े होते हैं, इसलिए मुझे लगता है कि फिल्मी दुनिया के एग्जाम्पल आपको सटीक दिमाग में बैठेंगे। देखिए क्या है, फिल्मी दुनिया से आप लोग सब अच्छे से परिचित हैं। कई ऐसी मूवी बनती है जो हिस्टोरिकल होती है, जो इतिहास के रूप में होती है, इतिहास उसमें बताया गया हो। कई बार क्या होता है, ये फिल्म मेकर जो होते हैं ना, डायरेक्टर, कुछ ऐसी चीज़ें डाल देते हैं जो हो सकता है किसी धर्म को क्षति पहुंचाती हो। कुछ ऐसे गाने बना देते हैं जो भगवान के नाम पर हो और साथ ही साथ उसमें ऐसी कुछ चीज़ दिखाई जाती है जो थोड़ा सा हमको लगता है कि ये गलत चीज़ है, हमारे धर्म को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। तो क्या होता है, लोग दबाव डालते हैं, लोग विद्रोह करते हैं कि मूवी नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, बहुत सारे केस कर देते हैं सुप्रीम कोर्ट में। फिर सुप्रीम कोर्ट बोलता है कि धार्मिक, इन्होंने इतिहास के साथ छेड़छाड़ की है, ये धार्मिक मामला है, इसलिए इस मूवी को रिलीज नहीं होने देंगे। तो सोचो हमने कितना अच्छा काम कर लिया। जब हमको लग रहा है कि जो चीज़ गलत है वो समाज में नहीं आनी चाहिए तो नहीं आनी चाहिए। हमारे पास में क्या है, हमारे पास में आंदोलन करने और विरोध करने की शक्ति है, बस वही सरकार से हमें बचाती है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि बहुमत की निरंकुशता का अभी हाल ही में एग्जाम्पल हुआ था। दोस्तों कोरोना काल के दौरान सब लोग कोरोना में व्यस्त थे, लेकिन देश का एक तबका, पंजाब और हरियाणा का बहुत बड़ा एक समुदाय देश में लड़ लड़ाई लड़ रहा था, अपने हक की लड़ाई लड़ रहा था, उसका नाम था किसान। उसी को बोलते हैं हम लोग किसान आंदोलन। दिल्ली की सड़कों पे दो साल तक किसान आंदोलन, किसानों ने आंदोलन किया। किस वजह से किया है? क्योंकि सरकार कुछ ऐसे कृषि कानून ला रही थी जो किसानों के हक को छीन रहा था। ऐसा उनको लग रहा था कि ये हक छीन लेंगे, या कोई गलत कानून था या निरंकुश कानून मान सकते हैं जो कि उनको सही नहीं लग रहा था। तो जब सरकार बहुमत में थी उसको लगा कि भाई हम तो बिल पास कर देंगे, बिल पास भी कर दिया, लेकिन लागू होने से पहले ही उन्होंने इतना अच्छा विरोध किया कि दो साल के बाद खुद प्रधानमंत्री साहब को माफ़ी मांगनी पड़ी कि ठीक है मैं अपने कानून वापस लेता हूँ, और वो कृषि कानून को वापस लेना पड़ा। तो ये है ना निरंकुशता। निरंकुशता से बचाने के लिए हमारे पास मौलिक अधिकार है। और मौलिक अधिकार कौन सा था जिसने बचाया किसानों को? सभा सम्मेलन करने का अधिकार, शांतिपूर्ण तरीके से कोई भी व्यक्ति या व्यक्तियों के समूह को सभा करने का अधिकार आर्टिकल 19 हमें प्रोवाइड करता है, अनुच्छेद 19 हमें ये देता है। तो आप समझ गए होंगे कि बहुमत की निरंकुशता से ये कैसे बचाते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट है, संविधान सभी को अपने धार्मिक विश्वासों और तौर तरीके को अपनाने की पूरी छूट देता है। अनुच्छेद नंबर 25 से लेकर अनुच्छेद नंबर 28 इसी की बात करता है। इसका नाम है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। हर एक व्यक्ति को अपने धर्म को मानने, आचरण करने, व्यवहार करने, प्रचार करने और धर्म में जितनी भी चीजें हैं उनको एडॉप्ट करने, ग्रहण करने का पूरा पूरा अधिकार है। तो संविधान सभी को अपने धर्म विश्व, अपने धार्मिक विश्वासों और तौर तरीकों को अपनाने की पूरी छूट देता है, जो कि आर्टिकल 25 से लेकर के आर्टिकल 28 तक है। यहां तक आपको बात समझ में आ गई। नेक्स्ट है आपका ध्यान देने वाली बात क्या है, भारतीय राज्य ने धर्म और राज्य की शक्ति को एक दूसरे से अलग-अलग रखने की राजनीति या रणनीति अपनाई है। हमारे देश में भारतीय राज्य ने कौन सी रणनीति अपनाई है? धर्म को राज्य से अलग रहने की रणनीति अपनाई है कि भाई धर्म जो है राज्य के मामले, राज्य जो है वो धर्म के साथ नहीं रहेगा, थोड़ा सा अलग रहेगा। जरूरत पड़ी तो हस्तक्षेप कर सकता है, लेकिन हमेशा दूर ही रहेगा। धर्म के मामले धर्म को निपटान दो और राज्य के मामले राज्य निपटाएगा। लेकिन जब लग रहा है कि धर्म के मामले थोड़े गलत चल रहे हैं या किसी लोगों को परेशानी हो रही तो फिर तो राज्य जो है उसमें इंटरफेयर करता ही है। आ, धर्म को राज्य से अलग रखने की इसी धारणा को धर्मनिरपेक्षता कहा जाता है। देखिए, मैं केवल भारत की बात यहाँ नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं यहाँ पर पूरी दुनिया की बात कर रहा हूं। पूरी दुनिया में धर्मनिरपेक्षता क्या है? पूरी दुनिया में धर्मनिरपेक्षता का मतलब ही यही है कि धर्म राज्य से अलग होगा। निरपेक्ष का मतलब होता है अलग रहना, तो धर्म जब राज्य से अलग होता है तो उसी को बोलते हैं धर्मनिरपेक्षता। राज्य से अलग होने का मतलब क्या है? राज्य से अलग होने का मतलब यह है कि राज्य किसी धर्म को राष्ट्रीय धर्म के रूप में मान्यता प्रदान नहीं करेगा। राज्य का धर्म से अलग होने का मतलब यह है कि राज्य किसी भी धर्म को प्रोत्साहन नहीं देगा, राज्य किसी भी धर्म को समर्थन नहीं देगा, किसी विशेष धर्म को समर्थन नहीं देगा। राज्य सभी धर्मों के साथ समान व्यवहार करेगा। इसी को बोलते हैं धर्म को राज्य से अलग होना। भारत की बात कर रहा हूं मैं यहां पर कि भारत में ऐसा सिस्टम है और दुनिया में सिस्टम यह है कि धर्म अलग राज्य अलग, धर्म निरपेक्ष हो गया, दूर हो गया राज्य से, इसी को बोलते हैं धर्मनिरपेक्षता। विदेशों में, भारत में धर्म राज्य के साथ, राज्य जो है वो धर्म से यूं तो अलग है, लेकिन जरूरत पड़ी तो इंटरफेयर कर सकता है। कभी कभार होता है, मैं उदाहरण देकर समझाऊंगा तब आपको अच्छे से समझ में आएगा। नेक्स्ट है धर्मनिरपेक्षता का महत्वपूर्ण पहलू। धर्म को राज्य से अलग क्यों रहना चाहिए, अलग रखना महत्वपूर्ण क्यों है, इसको समझते हैं कि धर्मनिरपेक्षता का सबसे महत्वपूर्ण पहलू क्या है कि धर्म को राजसत्ता से अलग करना, क्योंकि एक लोकतांत्रिक देश के लिए सबसे जरूरी है। क्योंकि अगर धर्म को राजसत्ता में जोड़ दिया तो फिर क्या होगा कि अगर मान लो किसी एक धर्म के पास सत्ता आ गई तो फिर ये पांच साल उसी धर्म के नाम पे जाएंगे, फिर अगली बार किसी और धर्म के नाम पे तो फिर किसी और धर्म के नाम पे जाएंगे। लेकिन ज्यादातर एक ही धर्म के नाम पे आ जाती है, क्योंकि किसी देश में मान लो एक ही धर्म सबसे बड़ा है तो फिर तो दिक्कत होगी, फिर तो छोटे धर्म वालों के साथ समस्या होगी।
इसीलिए हमारे देश में अक्सर बात बार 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 एक बात उठती है कि अल्पसंख्यक धर्मों के लिए करो, मुस्लिमों के लिए करो, सिखों के लिए, जैनों के लिए, बौद्धों के लिए करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ये अल्पसंख्यक समुदाय है और हिंदू अपना, हिंदू के पास जनसंख्या बहुत ज़्यादा है तो वो अपना अधिकार छीन सकते हैं, छीन के ले लेंगे, लेकिन बाकी धर्मों को अधिकार देने पड़ेंगे क्योंकि उनकी संख्या इतनी ज़्यादा ही नहीं है कि वो छीन सकते हैं, वो केवल अधिकार की मांग ही कर सकते हैं, इस वजह से मांग होती है बार बार। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा। हम लोग बोलते हैं ना, ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, सबको सम्मति दे भगवान, मतलब हम लोग लगातार ये गाने बना करके लगातार भावनाएं बनाते, लोगों के मन, मन भावना ऐसी पैदा करते हैं कि भाई सब अलग अलग नहीं है, सब एक ही है, बस आपको पूजने का तरीका अलग अलग है, बाकी सब लोग एक ही इंसान ही तो है। तो हम लोग ये, ये मानवता की भावना फैला रहे हैं ताकि कहीं ना कहीं देश के अंदर ऐसे दंगे फसाद ना हो। बहुमत वर्सेस अल्पसंख्यक, बहुमत और अल्पसंख्यक के बीच का जो जो जुड़ाव है कि बहुमत और अल्पसंख्यक में दिक्कत क्या है। एक तो पहली बात तो है कि पूरी दुनिया में ऐसा बहुत कम देश, शायद ही कोई देश होगा जहां पर कोई धर्म छोटा, जहां पर एक ही धर्म के एक ही धर्म रहता होगा और एक व्यक्ति भी दूसरे धर्म का नहीं होगा, वो तो शायद कोई देश होगा, कोई एकाध मिल जाए तो काफ़ी, अदरवाइज दुनिया के सारे देशों में एक से ज़्यादा धर्म है। दुनिया के सारे के सारे देशों में एक से ज़्यादा धर्म है। इसका मतलब है कि वहाँ पर बहुमत और बहुमत वाले धर्म की, बड़े धर्म की और अल्पसंख्यक धर्मों के बीच में कुछ तो हो सकता है। यदि बहुमत वाले धर्म के पास सत्ता चली जाए तो क्या होगा? ऐसे में अगर एक से ज़्यादा धर्म है और बहुमत वाले दल के हाथ में ही सत्ता हो तो ऐसे में क्या हो सकता है? ऐसे में क्या होना चाहिए तो नहीं, लेकिन क्या हो सकता है? हो यह सकता है कि दूसरे धर्म के साथ वो भेदभाव करे या उसे परेशान करने की कोशिश करे। किसी भी देश की बात बता रहा हूं मैं, अगर उस देश की सरकार भी किसी धर्म को सपोर्ट करती हो ना, तो फिर क्या होता है, दूसरे धर्म के लोगों के साथ गलत होता है। दोस्तों श्रीलंका में ऐसा कई बार देखा गया है। श्रीलंका में आ, एक तो हिंदू तमिल रहते हैं और बाकी दूसरे लोग भी रहते हैं, सिंहली, वहाँ भाषा के नाम पे ऐसा चला था। अल्पसंख्यक केवल धार्मिक ही नहीं हो सकते, भाषा के आधार पर भी हो सकते। तो वहाँ पर तमिल भाषा के लोगों के साथ बहुत गलत किया गया था। तो वहाँ ऐसा हुआ क्योंकि सरकार जो थी वो किसी दूसरे धर्म के साथ सपोर्ट कर रही थी। तो कई बार ऐसा होता है कि जब सरकार बहुमत में आ जाए और वो बहुमत भी किसी धर्म के नाम पर ही चल रहा हो, किसी एक धर्म का ही बहुमत हो, सरकार में सारे लोग एक धर्म के हो, दूसरे धर्म के साथ भेदभाव या उसे परेशान कर सकता है। जैसे पाकिस्तान, पाकिस्तान में ज़्यादातर सत्ता के जो जितने सत्ता जिनके हाथ में वो सब मुस्लिम हैं। अभी तक सारे के सारे नेता वगैरह सब मुस्लिम ही बनते हैं, हिंदू तो बहुत कम है, शायद मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कुछ एक दो चार लोग मुश्किल से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होंगे, बाकी सारे के सारे मुस्लिम वहाँ पर सारा गढ़ बना के रखे हुए हैं। इसका मतलब हमेशा सत्ता किन के हाथ में होती है, मुस्लिम के हाथ में होती है। ना तो मंदिर के लिए कुछ करते और ना ही हिंदुओं को हिंदुओं को की सुरक्षा के लिए कुछ कानून बनाते हैं, वो हमेशा अपना काम करते रहते हैं। और वैसे भी पाकिस्तान से क्या उम्मीद की जा सकती है, क्योंकि वहाँ तो बहुमत जो धर्म है वो मुस्लिम है और वहाँ का राष्ट्रीय धर्म भी मुस्लिम है, सरकार भी मुस्लिम को सपोर्ट कर रही है। तो ऐसे में वो क्या कर रहे हैं, दूसरे धर्मों के साथ भेदभाव भी कर रहे हैं और उन्हें परेशान भी कर रहे हैं।
जानबूझ करके हिंदू धर्म के लोगों को परेशान किया जाता। उनके कार्यक्रम चल रहे होते, कुछ भजन कीर्तन या कुछ बेचारे कुछ प्रोग्राम ही कर रहे होते तो जानबूझ के खलल डालते हैं या परेशान करते हैं। उनको डर सा लगा रहता है, ऐसा ना हो जाए कि हमारा, हमको कुछ परेशानी हो। और तो भला हो किसी कोई भले आदमी होते हैं, कोई ना कोई हर देश में कोई ना कोई अच्छा होता ही है, तो उनको सपोर्ट कर देते हैं। कुछ मुस्लिम्स ऐसे हैं वहाँ पर जो बहुत अच्छा सपोर्ट भी कर रहे हैं, तो वो बच जाते हैं, अदरवाइज वहाँ पर बहुत हालात ठीक नहीं है। आर्थिक संसाधनों का इस्तेमाल कर सकता है और जितने भी संसाधन होंगे ना देश का, उनका इस्तेमाल ज़्यादातर वही लोग करेंगे जिनके हाथ में सत्ता है। तो बाकी अल्पसंख्यक क्या उस देश के हिस्से नहीं है? तो ऐसे में अल्पसंख्यकों के साथ बहुमत वाले जो हैं वो व्यवहार कर सकते हैं इस प्रकार का। ये डर हर देश में बना रहता है। जब आप अल्पसंख्या में हो तो हमेशा डर रहता है कि बहुसंख्यक लोग जिस दिन जाग करके इकट्ठे हो गए उस दिन समाप्त कर सकते हैं। लेकिन अगर देश सपोर्ट नहीं करता उस धर्म को तो कभी भी अल्पसंख्यकों के साथ बुरा नहीं हो सकता। बहुमत की निरंकुशता क्या होती है? बहुमत की निरंकुशता मतलब होता है या तो धार्मिक निरंकुशता समझ लो या पार्लियामेंट में बहुमत की निरंकुशता समझ लो। तो बहुमत की निरंकुशता में होता क्या है? धार्मिक अल्पसंख्यकों के साथ भेदभाव तथा जोर जबरदस्ती करना। जब आप किस, आपके देश में किसी एक धर्म का बहुमत है, सरकार भी उसी धर्म को सपोर्ट कर रही है, वही धर्म देश का राष्ट्रीय धर्म है, तो उसमें क्या होगा, जो अल्पसंख्यक होंगे उनके साथ भेदभाव भी होगा और जो अल्पसंख्यक होंगे उनके साथ जोर जबरदस्ती भी होगी। और कई बार ऐसा भी देखने को मिलता है कि कुछ लोगों की हत्या भी कर दी जाएगी। तो यहाँ पर हमको हत्या जैसे कुछ प्रावधान भी देखने को मिलते हैं, हत्या जैसे कुछ एक इंसिडेंट भी देखने को मिलते हैं कि बहुत सारे लोगों को मार दिया जाता है और पता भी नहीं चलता कहाँ गया, आंकड़े भी तक नहीं मिलते। अल्पसंख्यकों के उनसे धर्म से के अनुसार जीने से रोका जा सकता है कि आपके धर्म के जो अनुष्ठान है, शादी रीति रिवाज से करना वगैरह वगैरह, ये सब नहीं करने दिया जाता। आपको पता है भारत पाकिस्तान में हिंदू धर्म के जो रीति रिवाज है वो भी फॉलो नहीं कर सकते। कई बार ये लोग दिवाली मनाने की कोशिश करते हैं लेकिन उनको परेशान करके उनको बंद करवा दिया जाता है। कई बार होली या दूसरा त्यौहार भी मनाते हैं तो उनको डर में मनाया जाता है। तो कई बार क्या होता है कि जानबूझकर दूसरे धर्म के जो लोग, बहुमत वाले जो लोग हैं, वो जाकर के विरोध करते हैं और ऐसा काम हो जाता है। दोस्तों एक बार क्या हुआ था पाकिस्तान में नाइनटीन एटी के, नाइनटीन एटी टू के नाइनटीन एटी के आसपास की बात थी, कुछ उन्नीस सौ बानवे या उन्नीस सौ अस्सी के आसपास की कुछ बात थी कि वहाँ पर एक बहुत अच्छा मंदिर, क्योंकि वहाँ के मंदिर जो थे वो लगातार ख़त्म हो गए थे, तो हुआ क्या था वहाँ नया मंदिर बनाने की कोशिश की जा रही थी कि एक नया मंदिर सेंक्शन भी कर दिया था, लेकिन वहाँ के लोगों ने विद्रोह किया दोस्तों, विद्रोह किया और वो मंदिर बनने नहीं दिया। आपको पता है हमारे देश में बाबरी मस्जिद को तोड़ा गया था उन्नीस सौ बानवे के आसपास। बाबरी मस्जिद को राम मंदिर जहाँ पर बनने वाला है वहाँ पर पहले बात बाबरी मस्जिद थी, उस बाबरी मस्जिद को तोड़ दिया गया था, तोड़ा गया था। हमारे देश के लोगों ने बोला था कि ये भगवान राम का स्थल है और ये मस्जिद यहाँ पर बाद में बनी है जो किसी बाबर ने आके बनाई थी, जो गलत थी, जो उसको तोड़ दिया।
हमारे देश में एक बाबरी मस्जिद तोड़ी हमने एक मंदिर को बनाने के लिए, लेकिन उस बाबरी मस्जिद के एवज में पाकिस्तान में सौ डेढ़ सौ मंदिर तोड़े गए थे उस समय। इसका मतलब क्यों ऐसे तोड़े गए थे? क्योंकि उस देश में पाक मुस्लिम धर्म सबसे बड़ा है और हिंदू धर्म बहुत छोटा है, अल्पसंख्यक है, और वहाँ के धर्म, वहाँ वहाँ की जो सरकार वो भी मुस्लिम धर्म को ही सपोर्ट करती थी। ऐसे में उन्होंने कुछ किया नहीं। लेकिन भारत में सोचो, ये खाली बाबरी मस्जिद गिराने के बाद कितना बड़ा मामला चला, केस चला, सुप्रीम कोर्ट में मामला गया, सुप्रीम कोर्ट ने आखिरी में फैसला दिया, तब जाके हम लोग माने, अदरवाइज ये मामला सुप्रीम कोर्ट शांत भी कर, लंबा भी खींच सकता था और लंबा खींच देगा, क्योंकि इस देश में सब धर्मों को बराबर अधिकार दिया गया, पाकिस्तान में वैसा नहीं था। तो अल्पसंख्यक लोगों को उन, उनके धर्म के हिसाब से जीने से भी रोक लोगे आप तो कैसे काम चलेगा, ठीक है। नेक्स्ट है भेदभाव वर्सेस उल्लंघन। भेदभाव और उल्लंघन में अंतर क्या है, इसको समझते दोस्तों कि भेदभाव क्या होता है और उल्लंघन क्या होता है। धर्म के आधार पर किसी तरह का भेदभाव उन अधिकारों का उल्लंघन है जो लोकतांत्रिक समाज प्रत्येक नागरिक को प्रदान करता है। धर्म के आधार पर किसी व्यक्ति के साथ अगर आप भेदभाव कर रहे हो तो ये उस अधिकार का उल्लंघन है। किस अधिकार का? जो किसी देश ने उसके देशवासियों को दिया है। जैसे हमारे देश में सभी धर्मों को मानने का पूरा पूरा अधिकार है। ऐसे में अगर किसी धर्म, किसी व्यक्ति, किसी व्यक्ति के साथ धर्म के आधार पर भेदभाव किया जाए तो फिर उसके उन अधिकार का उल्लंघन हो गया जो इस देश ने प्रदान किए थे। हमारे देश में धर्म के आधार पर किसी पब्लिक प्लेस पर जाने से नहीं रोक सकते। अगर आपको मस्जिद में जाना और आप हिंदू हैं तो आपको जाने से कोई नहीं रोक सकता, आप जा सकते हैं। आप गुरुद्वारा जा सकते हैं, कोई मुस्लिम चाहे तो मंदिर में भी जा सकता है, किसी को कहीं पर भी जाने से रोका नहीं जा सकता। इसका मतलब है कि धर्म के नाम पर पे नाम पर किसी व्यक्ति को पब्लिक प्लेसेस में जाने से नहीं रोक सकते। क्या ऐसा भोजनालय देखा है आपने जो केवल लिखा है केवल हिंदुओं के लिए, मुस्लिम अलाउड नहीं है? ऐसा कहीं भी नहीं लिखा हुआ है। हर भोजनालय में, हर रेस्टोरेंट में कोई भी व्यक्ति जा करके खाना खा सकता है, क्योंकि ये पब्लिक प्लेसेस होते हैं। तो पब्लिक प्लेस में किसी भी व्यक्ति को जाति के आधार पर नहीं रोक सकते हैं। जाति के आधार पर इस देश में नौकरी करने से भी नहीं रोक सकते। इस देश में आर्मी हो चाहे कोई से कोई भी गवर्नमेंट जॉब, सब में मुस्लिम, हिंदू, सिख सब लोग रहते हैं। इसका मतलब सभी को धर्म के आधार पर क्या दिया गया है? अधिकार दिया गया है। लेकिन खाली धर्म के नाम पे बोलना कि आप ही नहीं आ सकते तो ये क्या होगा? उनके उन अधिकार का उल्लंघन होगा जो उनको किसने दिए हैं? उनको संविधान ने दिए हैं। ठीक है दोस्तों, तो आपको समझ में आ गया होगा कि धर्म के आधार पर किसी तरह का भेदभाव उन अधिकारों का उल्लंघन है जो लोकतांत्रिक समाज प्रत्येक नागरिक को देता है, इस देश के हर एक नागरिक को मिलता है। ये तो बात समझ में आ गई। नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं, बहुमत की निरंकुशता के कारण मौलिक अधिकारों का हनन होता है, इसी वजह से धर्म वर्सेस राज्य है। इसका मतलब धर्म वर्सेस राज्य, इसकी वजह धर्म वर्सेस राज्य है। ये कहना चाह रहा है कि बहुमत की निरंकुशता के कारण मौलिक अधिकार का हनन होता है। और ये क्यों होता है?
धर्म के साथ राज्य के जुड़ाव से। जब राज्य किसी धर्म को मान्यता प्रदान कर दे, जब राज्य किसी धर्म को समर्थन दे दे, तो उसकी वजह से क्या होता है, उसकी वजह से मौलिक अधिकार का हनन होता है और बहुमत की निरंकुशता, मतलब समझ रहे हो, बहुमत की निरंकुशता का मतलब ये है कि वो सरकार बहुमत में आ जाए कि जो किसी एक धर्म को सपोर्ट करती हो। तो ऐसे में भेदभाव और उल्लंघन दोनों देखने को मिलते हैं हमको। ये सारी की सारी चीज़ें धर्म के आधार पर हो रही, इसी वजह से ये कहा गया, हमारा जो टॉपिक है वो क्या था यहाँ पर, धर्म को राज्य से अलग रखना इसलिए महत्वपूर्ण है, भेदभाव और उल्लंघन नहीं होना चाहिए, इसको रोकने के लिए जरूरी था वो। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। धार्मिक स्वतंत्रता क्या होती है? धर्म को राज्य से अलग रखने का एक और महत्वपूर्ण कारक ये है, क्योंकि हमें धार्मिक स्वतंत्रता भी तो चाहिए। धार्मिक स्वतंत्रता तभी मिल पाएगी जब राज्य इंटरफेयर नहीं करेगा। सभी धर्मों को अपने हिसाब से जीने का अधिकार दे दो ना, खुला छोड़ दो, आपको जो करना है चलो। स्वतंत्रता का मतलब ही क्या हुआ? हमारा देश उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्र हो गया था, लेकिन अगर धर्म के नाम पे भेदभाव हो रहा तो फिर स्वतंत्रता कहाँ की है? स्वतंत्रता का मतलब होता है बिना रोक टोक के हर एक काम करने की आज़ादी, जो लीगल हो, इलीगल की बात नहीं कर रहा हूं मैं। आज़ादी से हमें स्वतंत्रता से जीने का अधिकार तो मिलना चाहिए, लेकिन स्वतंत्रता से जीने का, स्वतंत्रता का मतलब धार्मिक स्वतंत्रता भी होता है। हमें पता चला आपको सारी स्वतंत्रता दे दी, आप जो करना चाहे कर सकते हैं, लेकिन आप पूजा पाठ नहीं कर सकते, आप जो चाहे कर सकते हैं, लेकिन आप नमाज नहीं पढ़ सकते। तो यार ये कैसी स्वतंत्रता है जिसमें आपने सब कुछ तो दे दिया, लेकिन जिससे हम जुड़े हुए हैं, जिससे हमारा दिल जुड़ा हुआ है, जिस धर्म से हम जुड़े हुए हैं, आपने वही स्वतंत्रता छीन ली। तो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार भी हमें मिलना चाहिए। तो उसमें क्या होता है, लोगों को धार्मिक चुनाव करने की आज़ादी। तो इसमें यही नहीं है कि लोगों को, अब मान लो आपका जन्म किसी हिंदू परिवार में हुआ है, तो ज़रूरी नहीं कि आप हिंदू बनकर ही आपका पूरा जीवन बिता सकते हैं। आपके पास ऑप्शन है कि आप चाहे तो दूसरे धर्मों को भी ग्रहण कर सकते हैं। भारत में ऐसे बहुत सारे हजारों लाखों लोग हैं जिन्होंने दूसरे धर्मों को ग्रहण किया है। बहुत सारे लोगों ने क्रिश्चियनिटी को ग्रहण किया है, क्रिश्चियन धर्म यानी ईसाई धर्म को ग्रहण किया है। बहुत सारे लोग मुस्लिम धर्म को ग्रहण करते हैं और बहुत सारे लोगों ने हिंदू धर्म को भी ग्रहण किया है। दुनिया के बहुत सारे देशों में बहुत लोग आजकल हिंदुइज्म की ओर बढ़ रहे हैं, हिंदुत्व की ओर बढ़ रहे हैं, हिंदू धर्म को भी ग्रहण कर रहे हैं। तो ऐसा कहा जा सकता है कि धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, इसका मतलब ये नहीं कि आप क्या, आप अपने धर्म को मान सकते हो, आप अपने धर्म के आचरण आचरण कर सकते हो, प्रचार कर सकते हो, ये तो है ही। इसके अलावा ये भी है कि आपको किसी भी धर्म को मानने का अधिकार है, आपकी मर्जी उस धर्म को मानो, कोई फर्क नहीं पड़ता। प्रत्येक व्यक्ति को किसी धर्म को अपनाने का अर्थात धार्मिक उपदेशों की व्याख्या करने की स्वतंत्रता भी है। किसी भी धर्म को अपनाने का तो अधिकार है ही, और धार्मिक उपदेश जो होते हैं उनकी व्याख्या करने का अधिकार भी पूरा पूरा है कि धार्मिक उपदेश जो है वो आप किसी किताब को लेकर के जाओ और लोगों को उपदेश देना शुरू करो कि देखो गीता में ऐसा ऐसा कहा गया था, भगवान कृष्ण ने गीता में अर्जुन से इस प्रकार की बात कही थी और ये हर एक इंसान को अपने जीवन में उतार लेना चाहिए। ऐसे गांव-गांव जाकर के, जैसे कबीरपंथी और ये लोग रहते थे ना, उस समय भी ये यही करते थे, लोगों को जागरूक करने का प्रयास करते थे। वो बोलते थे कि भाई जीने का सलीका सीखो, आप लोग किस दिशा में जा रहे हो, क्यों लड़ रहे हो, क्यों रोज ये मार काट जो है ये खूनी संघर्ष क्यों हो रहा है, उससे दूर जाओ। और इसी वजह से कबीर साहब ने जो है इतने अच्छे कबीर पंथ बनाया था और उनको आज भी उनके अनुयायी जो है वो आज आज भी उनके लिखे हुए भजन, उनके शब्दों को भजन में पिरो करके और कबीर के जो गायन है उसको गाते रहते। कबीर के जो गायन, सूफी गायन जो था वो बहुत कमाल का है दोस्तों। कभी सुनना इत्मीनान से, उसको हेडफोन लगा करके बड़ा मज़ा आएगा। इतने साल पहले वो व्यक्ति लिख गया था, इसलिए लिख गया था कि वैराग्य भी कोई चीज़ होती है, इन सब चीज़ों से हटके भी जीवन है, शांतिपूर्ण जीवन जीना है तो धर्म के मामले में ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। आपको स्वतंत्रता दी है, आपको लगता है कि पूजा करना चाहिए तो पूजा करिए, किसी के फोर्स में मत करिए, किसी के दबाव में मत करिए। कोई आपको बोलता है कि भाई पाँच पाँच टाइम का नमाज पढ़ना ही पढ़ना है, आपको ज़बरदस्ती करवाया जाए तो ज़बरदस्ती तो नहीं करना है। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि नहीं यार नमाज बहुत अच्छी चीज़ है, आपको करना चाहिए, मैं मुस्लिम आपको करना चाहिए, तो आप आपको लग रहा है तो करिए, अगर नहीं लग रहा है, आपको लग रहा है कि यार मुझे अभी कोई मतलब नहीं है, अब मुझे बस शांति चाहिए और मैं किसी को परेशान नहीं कर रहा हूँ। देखिए, आप तब भी महान हैं जब आप दूसरों के लिए अच्छा काम कर रहे हैं, और आप तब भी महान हैं जब आप दूसरों को बिल्कुल भी परेशान नहीं कर रहे। आपसे किसी और व्यक्ति को कोई परेशानी नहीं, तब भी आप महान हैं, और आप किसी दूसरे की परेशानियों को समझ के उसकी सहायता कर रहे हो तब भी आप महान कहलाते हैं। लेकिन अगर दूसरों की परेशानी की सहायता तो नहीं कर रहे हो लेकिन उनको परेशान भी कर रहे हो तो फिर गलत बात है। ऐसा कई बार हो, होता है, देखने को मिलता है। धार्मिक स्वतंत्रता समझ में आ गया क्या होता है। नेक्स्ट बात करते हैं, आगे बात करते हैं, प्रथा वर्सेस छुआछूत की बात करते हैं। प्रथा और छुआछूत क्या होता है, प्रथा वर्सेस छुआछूत क्या है। देखिए, प्रथा छुआ, प्रथा में के अंदर ही छुआछूत आता है। प्रथा क्या होती है? प्रथा जो होती है किसी विशेष धर्म में पाई जाती है। जैसे हिंदू धर्म में देखा ना आपने, हिंदू धर्म के लोग अपने ही धर्म के लोगों के प्रति क्या करते हैं, छुआछूत की भावना रखते हैं। ये तो बहुत गलत बात है कि अपने ही धर्म के लोगों के प्रति छुआछूत की भावना रखना। वो लोग इतने भी कैसे हो सकते हैं कि आप एक ही धर्म में हो और पहले तो आप अपने धर्म के अधिकार मांग रहे हो और उसमें आप अपने ही धर्म के लोगों के साथ भेदभाव कर रहे हो। तो हिंदू धर्म में छुआछूत जो है ये भले ही गलत हो, परंतु अगर सत्ता प्रभावशाली वर्ग के हाथ में है तो उसे बदला नहीं जा सकता। देखो टॉपिक पे जाओ वापस से, टॉपिक क्या बोल रहा है, धर्म को राज्य से अलग रखना इसलिए महत्वपूर्ण है। धर्म धर्म को राज्य से रखना इसलिए महत्वपूर्ण है, क्यों? क्योंकि धर्म को राज्य से अलग नहीं रखा गया और राज्य के राज्य उनके हाथों में चला गया, यानी सत्ता उनके हाथों में चले गई, जो बड़े अपर कास्ट के लोग उनके हाथ में चले गए। तो भले ही छुआछूत गलत क्यों ना हो, उसको खत्म नहीं किया जा सकता, क्योंकि सत्ता अभी भी किसके हाथ में है? सत्ता प्रभावशाली वर्ग यानी अपर कास्ट के हाथ में है। तो जब सत्ता अपर कास्ट के हाथ में है, सत्ता जनरल कैटेगरी के हाथ में है, तो अनुसूचित जाति और जनजाति के खिलाफ अत्याचार जो होगा, वो जो छुआछूत की भावना, वो भले गलत हो लेकिन खत्म नहीं कर सकते, क्योंकि राज्य धर्म के मामले में इंटरफेयर कर रहा ना। हमने अलग रखने की बात की, लेकिन अभी मान लो अलग नहीं है तो क्या हो सकता है, ये होगा, अलग नहीं होगा तो। इसीलिए हमारे देश के धर्म, हमारे देश में क्या है, धर्म इसको करने के लिए, खत्म करने के लिए संविधान में बोला गया छुआछूत नहीं रखोगे।
यदि आप प्रभुत्वशाली वर्ग से भी हो तब भी अपने समुदाय का विरोध आपको झेलना पड़ेगा। इसका मतलब क्या है, ये नेक्स्ट लाइन का मतलब क्या है, इसको समझा देता हूं। फर्ज करो कि आप उस अपर कास्ट से हो जिसके पास सत्ता है, सरकार है, सरकार भी उन्हीं के पास में। अब क्या हो रहा है कि भले ही हिंदू धर्म में छुआछूत गलत प्रथा है, लेकिन उसको खत्म नहीं कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि खत्म करने वाला सरकार है ना, और सरकार बोल रहा है नहीं ये तो चलेगा, हिंदू धर्म ये तो जीने का तरीका है, ये तो सालों से चला आ रहा है, ये हमारी परंपरा है, इसको आगे चलने दो। क्यों? क्योंकि सत्ता किन के हाथ में, जिनका कभी शोषण नहीं हुआ वो शोषण की भावना को कैसे समझ सकते हैं। तो अपर कास्ट के लोगों के पास सत्ता आ गई प्रभुत्वशाली वर्ग के साथ में, तो वो क्या करेंगे, सपोर्ट करेंगे छुआछूत को। लेकिन मान लो आप पढ़े लिखे व्यक्ति हैं और आपको लगता है कि छुआछूत गलत है, सही नहीं है, गलत है, लोगों के साथ ऐसा व्यवहार नहीं करना चाहिए, आप अपने ही लोगों के साथ, मतलब आप प्रभुत्व, आप भी अपर कास्ट में हो, लेकिन आप बोल रहे हो कि नहीं मैं इस ये सहन नहीं करूंगा, सबको अधिकार देना चाहिए, तो फिर आपके ही लोग आपके खिलाफ विद्रोह कर देंगे कि ये हमारे ही कम्युनिटी का होकर हमारे खिलाफ आ रहा है, तो आपको उनका विद्रोह झेलना पड़ेगा। हो सकता है आपको ये प्रभावशाली वर्ग के लोग आपको जान से भी मार दे। ऐसे कई वाक्य इंडिया में हुए हैं दोस्तों पहले कि अपने ही धर्म के खिलाफ बोलने वाले लोगों को मार दिया था। बहुत सारी जगह खाप पंचायत का नाम भी सुना होगा, वहाँ पर बहुत सारे लोग अब इंटरकास्ट मैरिज को लेकर ये लोग मार देते थे। आज भी हरियाणा में बहुत सारे ऐसे केसेस होते हैं कि वो जो पुराने जो लोग होते थे वो पंचायत लगा देते और किसी को भी सजा देने का अधिकार उनको होता था। जब देश में हमारे यहाँ पर न्यायपालिका है तो ये लोग कौन है जो नया कानून चला रहे हैं? ऐसा नहीं होना चाहिए। ये प्रभुत्वशाली वर्ग जब तक समझ में नहीं आएगा, जब तक खत्म नहीं होगा, जब तक समानता नहीं आएगी, तब तक ये चलता ही रहेगा। तो छुआछूत की जो प्रथा है ये कब खत्म हो सकती है? जब राज्य को धर्म से नहीं जोड़ा जाए, अलग रखा जाए। इसलिए टॉपिक का नाम रखा गया राज्य को धर्म से अलग रखना, धर्म को राज्य से अलग रखना क्यों महत्वपूर्ण है। यह तक समझ में आ गया। अब समझते हैं हम लोग हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो इसमें चल रहा है उसका नाम है भारतीय धर्मनिरपेक्षता क्या है। अब हम लोग आते हैं कि भारत में धर्मनिरपेक्षता का ट्रेंड क्या है, या भारत में किस प्रकार की धर्मनिरपेक्षता है। तो भारत में किस प्रकार की धर्मनिरपेक्षता है? भारतीय संविधान क्या बोलता है कि भारतीय राज्य धर्मनिरपेक्ष ही रहेगा। भारतीय संविधान ये बोलता है कि जो भारतीय राज्य है, हमारा जो भारत है, वो धर्मनिरपेक्ष रहेगा। धर्मनिरपेक्ष रहेगा मतलब हमारा देश जो है वो आ, किसी भी धर्म के साथ भेदभाव नहीं करेगा और किसी धर्म को अपनाएगा भी नहीं, सबके साथ बराबर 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 व्यवहार करेगा, सबको बराबर अधिकार देगा। तो उनने बोला कि ऐसा होना चाहिए क्योंकि केवल धर्मनिरपेक्ष राज्य ही ख्याल रख सकता है। एक धर्मनिरपेक्ष राज्य निम्नलिखित चीजों का ख्याल रख सकता है, क्योंकि धर्मनिरपेक्ष नहीं रहेगा तो वो ख्याल भी नहीं रख पाएगा। तो किन चीजों का ख्याल रखता है? वो तीन चीज है। नंबर एक, एक धर्म दूसरे धर्म को ना दबाए, एक तो इस चीज का ध्यान रखेगा। एक राज्य अगर धर्मनिरपेक्ष है, मान लो भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, तो वो क्या देखेगा? वो ये देखेगा कि एक धर्म दूसरे धर्म को ना दबाए। अब वो धर्म चाहे बड़ा हो चाहे छोटा हो, लेकिन एक धर्म दूसरे धर्म को नहीं दबाएगा। और इस देश में जब जब ऐसी घटनाएं हुई तब तक हमारे देश में सरकार ने उसका पक्ष लिया है, जो जो दबाया जा रहा है उसका पक्ष लिया है कि भाई नहीं यार गलत कर रहे हो आप, ये नहीं कर सकते इस देश में, सबको अधिकार बराबर है। लोग अपने ही धर्म के लोगों को ना दबाए। जैसे छुआछूत वाला हो गया ना, अनुसूचित जाति और जनजाति को लगातार सालों से दबाया जा रहा है।
आज भी भले ही ये बोल दिया जाता है कि अनुसूचित जाति और जनजाति को आरक्षण दे दिया गया है, आरक्षण से सबको नौकरी भी मिल गई, ऊपर आ रहा है, सब कुछ हो रहा है, लेकिन फिर भी गांव में जाकर देखो असली माहौल क्या है। अभी भी गांव में यही माहौल है कि अनुसूचित जाति और जनजाति के लोगों को अपने ही धर्म के लोग दबा रहे हैं, जबकि दोनों एक ही धर्म फॉलो कर रहे हैं, एक ही भगवान को पूज रहे, लेकिन उस भगवान के मंदिर में जाने तक भी नहीं दिया जा रहा है। यार अपने ही भगवान को देखने के लिए आपको अनुमति लेनी पड़ रही, अनुमति मिली नहीं, लेनी का पड़ रही है, और अगर गलती से कोई चला भी गया तो बड़ी दिक्कत उसको मार देते हैं। ऐसे कई सारे वाक्यों में अच्छे बड़े से बड़े नेता तक ये नहीं कर पाए। बहुत सारे मंदिरों में, कई मंदिर ऐसे हैं जहाँ पर महिलाओं का प्रवेश वर्जित है, महिलाओं को प्रवेश नहीं करने दिया गया। हो सकता है ये मुद्दा किसी और चीज़ से जुड़ा हो, लेकिन फिलहाल हम लोग बात कर रहे हैं अपनी ही जाति के लोगों से या अपने ही धर्म के लोगों के साथ भी गलत व्यवहार करना। राज्य न तो खास धर्म थोपेगा और न ही धार्मिक स्वतंत्रता को छीनेगा। ये तीन चीजों का ख्याल रखता है। न तो राज्य किसी धर्म को सबके ऊपर थोप सकता है कि सभी हिंदू धर्म मानो, कल से जितने भी स्कूल है, चाहे चाहे वो कॉन्वेंट स्कूल हो, चाहे कोई से भी स्कूल हो, सब में सरस्वती वंदना चलेगी, मतलब चलेगी, बाकी सब बात की बात है। कुछ अगर पढ़ना है तो सरस्वती वंदना गानी पड़ेगी। क्या हम लोग ऐसा कर सकते हैं? नहीं कर सकते। जिसको गाना है वो गाए, जिसको नहीं गाना वो नहीं गाए। प्रेयर है, जिसको करना है वो करे, जिसकी इच्छा वो करना चाहते है वो कर सकता है। सरकारी विद्यालयों में तो कम से कम सरकार ये नहीं कर सकता। यहां तक समझ में आया आपको? नेक्स्ट बात करते हैं, राज्य वर्सेस धर्म की बात करते हैं। फिर से हम लोग राज्य वर्सेस धर्म में एक बार फिर से उसको समझते हैं। धार्मिक दबदबे को रोकने के लिए भारतीय राज्य कई तरह से कार्य करता है। धर्म के धार्मिक दबदबे को रोकने के लिए, धर्म को सिक्योर करने के लिए, सुरक्षा देने के लिए ये राज्य कई प्रकार के तरीके अपनाता है। क्योंकि भारत में जो धर्मनिरपेक्षता है वो अलग है। भारत में धर्मनिरपेक्षता क्या है? तीन तरह की नीति अपनाती है भारत सरकार, यानी जो राज्य है वो। एक ये कि एक तो धर्म से दूर रहा जाए कुछ मामलों में, जो वो कर रहे हैं वो करने दो। अब राज्य ये थोड़ी बोल सकता है कि शादी का तरीका बदल दो, आपका धर्म की जो शादी है वो सही नहीं लग रही हम लोगों को, आप शादी का तरीका नहीं, एक काम करो शादी वादी खर्चा वर्चा सब बंद करो, सीधा एक ही तरह की शादी होगी, चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो चाहे चाहे कोई भी धर्म हो, सब जो है कोर्ट मैरिज के अलावा दूसरी मैरिज का कोई प्रावधान नहीं है देश में। क्या राज्य ऐसा कर सकता है? या धर्म के मामले में आप इंटरफेयर करोगे तो फिर ये लोग आपको परेशान करेंगे। इस वजह से हमको क्या करना है, सरकार राज्य जो है वो धर्म के मामले में इंटरफेयर नहीं करती है और कुछ मामलों में दूर रहती है। तो पहला जो तरीका है धार्मिक दबदबे को रोकने के लिए भारतीय राज्य क्या क्या तरीका अपनाती है। पहला, वह धर्म को खुद से दूर रखेगा कुछ मामलों में, सब मामलों में नहीं, कुछ मामलों में अहस्तक्षेप की नीति, कुछ मामलों में भले गलत लग रहा हो लेकिन फिर भी नहीं चाहेगा। कुछ मामलों में धर्म के, कुछ मामलों में अहस्तक्षेप करे, जैसे कुछ मामलों में ऐसा लग रहा है मान लो कि किसी धर्म को विशेष छूट दे दी तो भी वो बोलेगा नहीं यार मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता, विशेष छूट देनी पड़ेगी क्योंकि उनका धार्मिक मामला है। जैसे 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 मैं बताया जाता हूँ, अहस्तक्षेप की नीति में एक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल हमारे NCERT में दिया हुआ है। एक स्कूटर पर जा रहा है सरदार जी का और एक आदमी जो हेलमेट पहना हुआ है। अब हेलमेट सबके लिए होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, समानता का अधिकार है, लेकिन सरदार जी का हेलमेट नहीं पहनने पर चालान नहीं है, लेकिन दूसरा व्यक्ति हेलमेट नहीं पहनेगा तो चालान कट जाएगा। क्यों?
अब सरकारें बोल रही है कि नहीं, हम हस्तक्षेप नहीं करेंगे, भाई धर्म का मामला है, उनको पगड़ी पहनना ज़रूरी है, उसके ऊपर हेलमेट कैसे पहनेगा, पॉसिबल नहीं है, इसलिए उनको हेलमेट नहीं पहनने पर भी चालान नहीं है। तो ऐसा कुछ मैं बोलना चाह रहा हूँ। हस्तक्षेप का तरीका, सरकार कुछ मामलों में हस्तक्षेप करती है, कैसे? अरे भाई छुआछूत के मामले में, छुआछूत के मामले में सरकार हस्तक्षेप करेगी ना कि एक ही धर्म के लोग एक ही धर्म के लोग को दबा रहे हैं। तिरपन तीन तलाक का नाम सुना ना, ट्रिपल तलाक के मामले में भी सरकार ने हस्तक्षेप किया था और उनको लग रहा था कि मुस्लिम महिलाओं के साथ गलत हो रहा है, तो सरकार ने क्या किया, हस्तक्षेप की नीति अपनाते हुए उस मामले में हस्तक्षेप किया और उस ट्रिपल तलाक को बैन कर दिया। आपने देखा होगा। आगे बढ़ते हैं, एक एक करके तीनों तरीकों की बात करते हैं दोस्तों, तो हमें थोड़ा सा इसमें क्लियर होना शुरू हो जाएगा। भारतीय धर्मनिरपेक्षता क्या है, उसमें धार्मिक दबदबे को रोकने के लिए राज्य क्या क्या हथकंडे अपनाती है। तो राज्य जो है वो तीन तरीकों से काम करता है। जो पहला तरीका है उसका, स्वयं को धर्म से दूर रखेगा। पहला तरीका समझते हैं, वह राज्य खुद को धर्म से दूर रखेगा। खुद को धर्म से दूर रखेगा क्यों, उससे क्या होगा, क्यों ऐसा कर, ऐसा बोल रहा है कि मैं खुद धर्म से दूर रहूंगा, किन परिस्थितियों में ऐसा होगा? भारतीय राज्य की बागडोर यदि किसी एक धर्म के हाथ में आ गई तो गलत होगा। इस वजह से धर्म से खुद को दूर इसलिए रख रहा है ताकि भारत के सत्ता जो है किसी एक धर्म के हाथों में नहीं होना चाहिए, क्योंकि होगी तो फिर डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव और उल्लंघन दोनों देखने को मिलेंगे। तो इन परिस्थितियों में तो ऐसा नहीं होगा, सरकार किसी धर्म की नहीं होगी। ऐसा कभी बोला जाता है कि अगर मैं आपसे पूछूं कि अभी बताइए जरा देश में सरकार किसकी है, मैं बोलूँगा क्या हिंदू की है, क्या मुस्लिम की है, क्या क्रिश्चियन की है, या क्या इस आ, सिखों की है, या मैं आप या मैं आपसे बोल दूं क्या बीजेपी की है, क्या कांग्रेस की है, क्या आम आदमी पार्टी की, तो आपका उत्तर क्या होगा इन सभी ऑप्शन में से? आपका उत्तर होगा बीजेपी की है सरकार। सरकार जो है वो बीजेपी पार्टी ने बनाई है, बीजेपी पार्टी को सबसे ज़्यादा बहुमत मिला है। आपने यहाँ हिंदू धर्म का जिक्र नहीं किया, यहाँ पर मुस्लिम धर्म का जिक्र नहीं किया, इसका मतलब धर्म के आधार पर पार्टियां नहीं बनती या धर्म के आधार। अब ऐसा होता तो क्या बीजेपी में बीजेपी किसी मुस्लिम कैंडिडेट को टिकट नहीं देती क्या? क्या कोई मुस्लिम कैंडिडेट बीजेपी से जीत करके नहीं जाता था क्या? क्या बीजेपी में कोई मुस्लिम कैंडिडेट मंत्री नहीं है क्या? सब कुछ तो है ना, सिख भी है, सब सब धर्म के लोग रहते हैं। इसका मतलब सत्ता किसी एक धर्म के हाथ में नहीं होना चाहिए। इसी वजह से भारत में जो राज्य है धर्म खुद को धर्म से अलग रखता है। राज्य किसी एक धर्म को समर्थन भी नहीं देता। राज्य नहीं बोलता कि हम तो अब तो मोदी साहब आ गए, अब तो लोगों को लग रहा था 2014 में जब मोदी साहब आए ना इस देश में, तो लोगों को हिंदू को हिंदुओं को ज़्यादा ये लग रहा था कि भाई आप तो बस सब पाकिस्तान चले जाओ, अब तो बस हम ही राज करेंगे क्योंकि आ गया है भाई हमारा समर्थक, अब तो आ गया, अब तो हमारे हमारा बोलने वाला, अब तो बोलबाला रहेगा, अब तो सबको जो भी जो जो ज़्यादा दंगे फसाद हो रहे थे सब खत्म हो जाएंगे, ये होगा वो सब बातें हो रही थी। लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। न तो मुस्लिमों को नरेंद्र मोदी साहब से कोई दिक्कत हुई और न ही उनके खिलाफ कोई भी कार्रवाई की गई या भेदभाव किया गया।
सबके साथ समान व्यवहार किया जा रहा है। क्यों? क्योंकि सरकार कभी किसी धर्म को समर्थन दे ही नहीं सकता। देगा तो सरकार गिर सकती है दोस्तों, देगा तो अपोजिशन वाले ना घेरने के लिए, देगा तो मीडिया वाले है, देगा तो सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट है। इस राज्य किसी भी धर्म को समर्थन देगा ही नहीं। इस नहीं दे रहा इसका मतलब खुद को दूर रख रहा है कि भाई मैं किसी धर्म का सपोर्टर नहीं हूँ, आप देख लो अपने हिसाब से, लेकिन मुझे मत बोलो, मुझे धर्म में घसीटो मत, मेरा काम विकास करने का, मैं विकास करूंगा। ध्यान देना कि भारत में कचहरी जो होती है, कोर्ट कचहरियां, थाने, सरकारी विद्यालय, दफ्तर, सरकारी दफ्तर आदि सभी संस्थानों में, आदि सभी संस्थानों में, संस्थान लिख देता हूं मैं, आदि सभी संस्थानों में किसी खास धर्म को प्रोत्साहन नहीं दिया जाता। चाहे स्कूल हो, चाहे कोई सरकारी दफ्तर हो, चाहे कोर्ट कचहरी हो, थाना हो, कहीं पर भी किसी विशेष धर्म को अलग से प्रोत्साहन नहीं दिया जाता। उसका एक एग्जाम्पल बहुत अच्छा आपके NCERT में लिखा हुआ है, हम लोग उस फोटो को देखते हैं। ये फोटो, ये चित्र, चलचित्र आपके इसमें दिया गया है। दोस्तों आपकी NCERT ना बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाने का, NCERT खुद आपका एक शिक्षक है। अगर आप NCERT को अच्छे से समझोगे तो इतने अच्छे तरीके से शब्दों को पिरो करके रखा है कि आपको शायद किसी शिक्षक की जरूरत भी ना पड़े, इतने अच्छे तरीके से समझाया उसने। बशर्त यह है कि हमारा ध्यान वहाँ जाना चाहिए। अक्सर हमारा ध्यान मोबाइल जैसी चीज़ पर जाता है जो एंटरटेनमेंट के लिए बना है। अक्सर हमारा ध्यान जो है रंग बिरंगी चीज़ों पर जाता है। हमारी NCERT जो है बेचारी जो सीधी सिंपल सी है, केवल शब्दों शब्द ही लिखे हुए हैं और शब्दों से ही बात करना पसंद करती है। लेकिन जिन लोगों को पढ़ने की आदत है वही लोग इसको समझ पाएंगे। जो लोग पढ़ते नहीं है NCERT को, जो केवल सोचते हैं कि जैसे जैसे करके पास कर लूँगा, तो उनको ये चीज़ समझ में नहीं आएगी। आप NCERT को एक बार इत्मीनान से पढ़िए, आपको उसमें से बहुत सारी चीज़ें बाहर निकल के आपको दिखेगी, ऐसी बहुत सारी चीज़ें वो बोलना चाह रहा है। अब इसमें देखो क्या है, ये जो चलचित्र है इसके माध्यम से बहुत कुछ समझा दिया। इस चलचित्र में क्या हो रहा है, कुछ बच्चे जो है वो मास्टर जी के पास, हेड मास्टर के पास आए, अध्यापक जी के पास आए। उन्होंने बोला कि सर हम लोगों ने अभी तक कोई धार्मिक त्यौहार नहीं मनाया और इस महीने एक बड़ा त्यौहार आने वाला है, हम चाहते हैं कि स्कूल में इस बार धूमधाम से त्यौहार मने। सरकार तो मास्टर जी ने बिल्कुल मना कर दिया कि नहीं। रेखा नाम की बच्ची ने ये क्वेश्चन किया था, उन्होंने बोला कि रेखा नहीं, ऐसा नहीं कर सकते, ये सरकारी स्कूल है, यहाँ पर किसी भी धर्म को महत्व नहीं दिया जाता। निजी स्कूल की बात छोड़ो, निजी स्कूल में हो सकता है तो निजी स्कूल में जो चाहे वो कर सकते हैं, लेकिन हम लोग हमारी इस सरकारी स्कूल की चार दीवारी के अंदर किसी भी धार्मिक अनुसंधान, धार्मिक त्योहार को या धार्मिक महत्व की किसी भी चीज़ को हम लोग अलाउ नहीं करते हैं, क्योंकि भाई ये सरकारी स्कूल है और सरकारी स्कूल सभी धर्मों के साथ समान व्यवहार करता है। इसीलिए अक्सर त्योहारों पर सरकारी छुट्टी घोषित की जाती है। तो आपको, आपने कभी विचार किया, आप अगर सरकारी स्कूल में पढ़े हो तो, प्राइवेट में पढ़े हो तो डेफिनेटली आप इस बात को नहीं समझ पाओगे, लेकिन अगर आप शासकीय स्कूल में पढ़े, हालांकि प्राइवेट स्कूल में भी कभी मनाते नहीं है ऐसा त्यौहार वगैरह नहीं मनाते, कुछ स्कूल्स मना लेते हैं, शासकीय स्कूल में हमेशा त्योहार की छुट्टी रखी जाती है, लेकिन दो त्योहार ऐसे आते हैं जिस दिन छुट्टी नहीं होती और जिस दिन हम लोग त्योहार मनाते हैं। वो दो त्योहार कौन से? वो दो त्योहार किसी धर्म से जुड़े हुए नहीं है। वो दो दो त्योहार पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को देश आज़ाद हुआ था, आज़ादी की खुशी में स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। और दूसरा 26 जनवरी 1950 को देश का संविधान लागू हुआ था, देश का गणतंत्र दिवस मनाते हैं। तो हम रिपब्लिक डे और इंडिपेंडेंस डे दो दिन तो मनाते मनाते हैं। इन दो दिन को सेलिब्रेट करते हैं क्योंकि राष्ट्रीय राष्ट्रीय त्योहार है दोस्तों, और इस दिन छुट्टी नहीं रहती। इस दिन हम लोग आराम से खुशी खुशी मनाते हैं कि हमें खुशी है। हम लोग अब आप सोच रहे होंगे कि यार हमें आज़ादी उतने साल पहले मिल गई, तो फिर अभी भी क्यों हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं? क्या क्या ऐसे ही फर्क पैसा खर्च कर रहे हैं और ऐसे ही पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी मना रहे हैं, जबकि हम तो आज़ाद हुए इतने साल हो गए। हम लोग इसलिए मनाते हैं हर साल कि हमें हर साल इस बात की खुशी है कि उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर आज भी हम लोग आज़ाद हैं और आज भी आज़ादी का जश्न इसलिए मना रहे हैं क्योंकि आज भी हम लोग स्वतंत्र हैं पूरी तरह से, हमें कोई गुलाम नहीं कर पाया। हम लोग जब आप रोज़ सुबह उठते हो, ऐसा बोलते हैं ना कि रोज़ सुबह उठने से उठते से ही आपको अपनी कलाइयों को देखना चाहिए और साथ ही साथ धरती को प्रणाम करना चाहिए। आपको शुक्रगुजार होना चाहिए इस धरती का कि आप दोबारा से इस आज के दिन फिर से, आज के दिन भी आप मतलब जागे हुए मरे नहीं हो। डेली अगर आप उठते हो इसका मतलब आपने एक दिन और काट लिया। इसका मतलब हर दिन हमें सेलिब्रेट करना चाहिए कि यार चलो एक दिन और मैं जीऊंगा, एक दिन और जीऊंगा। अगर ऐसे हम लोग हर साल एक मना रहे, इसका मतलब एक साल और हमने स्वतंत्रता का जी लिया। हम लोग स्वतंत्र हमेशा रहेंगे, ये बात हमें हमेशा याद रखने के लिए हम लोग मनाते हैं। तो कुल मिला के इसमें समझ में आ गया, शासकीय स्कूलों में कभी भी किसी त्योहार को मान्यता प्रदान नहीं की जाती। इसका मतलब राज्य जो है वो कभी भी सरकारी दफ्तरों में, बोला ना सरकारी दफ्तरों में किसी धर्म को ये नहीं दिया जाएगा। बाद में इनने बात करी कि भैया जो भी हुआ ठीक है, लेकिन अब हम लोग मोहल्ले में मना लेंगे, कोई बात नहीं। दूसरा तरीका देखते हैं दोस्तों, भारतीय धर्मनिरपेक्षता क्या है। इसमें हम लोग पढ़ रहे थे कि धार्मिक दबदबे को रोकने के लिए सरकार जो है क्या क्या हथकंडे अपनाती है, राज्य जो है किन तरीकों को अपनाता है। तो राज्य तीन तरीकों को अपनाता है। पहला हमने समझ लिया, खुद को धर्म से दूर रखेगा। दूसरा तरीका अहस्तक्षेप की नीति। धार्मिक वर्चस्व को रोकने के लिए, धार्मिक वर्चस्व को रोकने के लिए, सभी धर्मों को उसके प्रति सम्मान सम्मान व्यक्त करने के लिए ये अहस्तक्षेप तरीका अपनाता है। इसमें क्या होता है, अर्थात राज्य कुछ धार्मिक समुदाय को विशेष छूट दे सकता है। किसी विशेष परिस्थिति में राज्य कुछ धार्मिक संस्थानों को, धार्मिक धर्मों को विशेष छूट दे सकता है। जैसे धार्मिक भावनाओं का सम्मान करने के लिए, भाई उनकी धार्मिक भावना है तो हम लोग उनको ठेस ना पहुंचाए, इस वजह से उनको छूट देनी पड़ेगी। मतलब छूट देनी पड़ेगी मतलब भले ही भले ही घूमने फिरने का अधिकार हमारा मौलिक अधिकार है, भले ही घूमने फिरने का अधिकार हमारा मौलिक अधिकार है, लेकिन जब भी कोई बड़ा त्योहार आता है किसी धर्म का तो पूरा रोड जाम कर सकते हैं वो सेलिब्रेट करने के चक्कर में, और हम लोग परेशान तो होते हैं, लेकिन फिर भी सरकार बोल, राज्य बोलता है कि नहीं यार ये धर्म का मामला है, हम लोग हस्तक्षेप रहे तो सही है, क्योंकि यार सम्मान करते धर्म का, थोड़ा सा लोगों को परेशानी हो रही है तो थोड़ा सा परेशानी झेल सकते हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप जो है जो है आ, उनको बंद करवा दो कि भाई धार्मिक जो कार्यक्रम है वही बैन करवा दो कि आप रोड पे आप रैली नहीं निकाल सकते, वो तो प्रदर्शन करने का एक तरीका है। दूसरा, धार्मिक क्रियाकलापों में दखल नहीं देना। धर्म के क्रियाकलाप चल रहे हैं, धार्मिक कोई कोई कथा वगैरह चल रही है तो अचानक से पहुंच गई सरकार और बोला कि नहीं ये बंद करो, एक मतलब नहीं है, ये धर्म वाले बंद करो। सबको अपने अपने धर्म के धर्म के अनुया मानने और धर्म के जितने भी क्रियाकलाप है उनको करने का अधिकार है। शादी करने से मना थोड़ी ना कर सकते आपको, या धर्म पूजा करने से मना नहीं कर सकते। ये नहीं बोल सकते कि पूजा करने का टाइम हम डिसाइड करेंगे आप नहीं करोगे। अब ये जो सरकार किसी विशेष धर्म को छूट दे रही है ना, अहस्तक्षेप की नीति का ही एक चलचित्र आपके सामने है। ये हमने बताई थी आपको, ये सरदार जी और ये जो भाई साहब है, ये दोनों कोई एक हिंदू धर्म का है और सिख धर्म का है, तो दो अलग अलग धर्म के लोग ये दोनों बाइक लेके जा रहे हैं, लेकिन ये सरदार जी हेलमेट नहीं पहने हुए, दूसरा व्यक्ति हेलमेट पहना हुआ है। तो ये व्यक्ति बोल रहा है कि यार परमजीत इनका नाम है, कि भाई परमजीत सिंह आपने हेलमेट नहीं पहना, चालान कट जाएगा। तो ये बोलते हैं कि घबराने की जरूरत नहीं, मेरा चालान नहीं कटेगा। इन्होंने बोला ऐसा क्यों बोल रहे हैं कि तुम्हारा चालान क्यों नहीं कटेगा? उनने बोला कि सिख धर्म में पगड़ी पहनने का अधिकार है और सरकार हमें इसमें छूट देती है कि अगर मैंने पगड़ी पहनी हुई है और तो मैं हेलमेट नहीं भी पहनूंगा तो मेरा चालान नहीं कटेगा। अब इसमें सरकार क्या कर रही है? सरकार भेदभाव नहीं कर रही है, सरकार धर्म का सम्मान कर रही है। सरकार कुछ मामलों में अहस्तक्षेप की नीति अपनाता है, तो वही तो ये हस्तक्षेप की नीति है जिसको आप इस चलचित्र के माध्यम से समझ सकते हैं। दोस्तों तीसरा तरीका, सरकार धार्मिक दबदबे को रोकने के लिए तीसरा तरीका अपनाती है, हस्तक्षेप का तरीका। धार्मिक वर्चस्व को रोकने के लिए बहुत जरूरी, हस्तक्षेप नहीं करेंगे तो धर्म के नाम पर जो गलत धारणाएं चल रही, जो गलत क्रियाकलाप हो रहे, उनको दबाया नहीं जा सकता। जैसे कैसे, जैसे छुआछूत में अपने धर्म के लोग दूसरे धर्म को दबाते हैं, इसलिए संविधान और राज्य इसमें इंटरफेयर करके इस पर पाबंदी लगाता है। संविधान ने बोला आर्टिकल 17 में, अनुच्छेद नंबर 17 पढ़ो जरा, उसमें क्या बोला है? अनुच्छेद नंबर 17 बोल रहा है कि धर्म के आधार पर, यानी जाति के आधार पर जो भेदभाव है, जो छुआछूत है, वो छुआछूत खत्म की जाएगी, अस्पृश्यता पूरी तरह से खत्म होगी। अगर संविधान में लिख देने से भी खत्म नहीं होता तो फिर राज्य का काम है ना, राज्य क्या करेगा? कानून बनाएगा। 1955 में अस्पृश्यता उन्मूलन अधिनियम बनाया। उन्नीस सौ नाइनटीन एटी नाइन, उन्नीस सौ नवासी में एक और अधिनियम बना जिसका नाम था अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989। ये तो बहुत खतरनाक अधिनियम था, इसमें तो S T S C atrocity act बोलते हैं इसको। इसमें तो अनुसूचित जाति और जनजाति के खिलाफ बहुत लगभग 23 क्राइम के बारे में बताया गया, 23 अपराधों की चर्चा की गई कि अगर आप ऐसा करोगे तो सजा है, ऐसा करोगे तो सजा है, ये नहीं कर सकते, गाली नहीं दे सकते, अपशब्द नहीं बोल सकते, ये नहीं कर सकते, बहुत सारी चीजें हैं, वो हमारे काम के अभी नहीं है, लेकिन फिर भी सरकार चाहे तो इंटरफेयर करके इसको रोकने का प्रयास करती है। अतः राज्य भेदभाव करने वाली प्रथा में हस्तक्षेप करता है। राज्य क्या करेगा? भेदभाव करने वाली जो भी प्रथा है उसमें हस्तक्षेप कर सकता है। साथ ही साथ राज्य क्या कर सकता है?
राज्य धर्म आधारित निजी कानून में भी हस्तक्षेप करेगा। अगर आप बोल रहे हो कि चलो आप ये कानून नहीं है हमारे धर्म का, ये छुआछूत हम गलत कर रहे थे, आपने हस्तक्षेप कर दिया, लेकिन भाई हमारा जो कानून है उसको नहीं कर सकते, धार्मिक कानून में हस्तक्षेप नहीं कर सकते। लेकिन सरकार यानी राज्य धर्म के कानून में भी निजी धर्म जो कानून होते हैं धर्म के, जैसे हिंदू धर्म के निजी कानून है, मुस्लिम धर्म के निजी कानून है। मुस्लिम धर्म का एक कानून चलता है शादी को लेकर के, उसको बोलते हैं हम लोग तीन तलाक। आपने ट्रिपल तलाक का नाम जरूर सुना होगा, तलाक तलाक तलाक। मुस्लिम धर्म में क्या होता है, अगर पति जो है उसको पत्नी पसंद नहीं है किसी वजह से, या कोई कोई भी रीज़न रहा हो, बिना किसी रीज़न के भी अगर एक साथ तलाक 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 तीन शब्द बोल दिया तो वो शादी टूट जाती है। ऐसे में सरकार ने क्या किया, इस कानून पर बैन लगा दिया। क्यों? उनने बोला कि एक तो पहली बात तो है कि मुस्लिम महिलाओं के साथ गलत हो रहा है। तलाक जब शादी हो रही थी तब तो मंजूर है, कबूल है, कबूल है, सब दोनों से बुलवाए, लड़की भी बोलती थी लड़का भी बोलता था, समानता थी। लेकिन जब छोड़ने की बात है तो एक ही पुरुष को सारे अधिकार दे दिया, महिला को भी मिलना चाहिए था। जब तक महिला तीन बार तलाक नहीं बोलेगी तब तक तलाक नहीं होना चाहिए। तो ऐसे में क्या है, महिलाओं के साथ गलत हो रहा था और इन तीन शब्दों के डर में महिला हमेशा दब कर रहती थी, मुस्लिम महिला। उन्होंने बोला कि अगर ऐसा कोई व्यक्ति तीन तलाक देता है किसी महिला को तो उसको दो साल की सजा है। इसका मतलब मुस्लिम के जो पर्सनल लॉ है, जो उनके निजी कानून है, उसमें भी हस्तक्षेप करती है सरकार ने, राज्य हस्तक्षेप कर सकती है, क्योंकि हस्तक्षेप की नीति अपनानी पड़ेगी ना, देश में सबको समानता का व्यवहार देना। राज्य का हस्तक्षेप सहायता के रूप में हो सकता है। राज्य जो भी हस्तक्षेप करेगा धर्म के मामले में वो हमेशा पॉजिटिव रहेगा, वो सहायता देने के लिए, परेशान करने के लिए कभी भी हस्तक्षेप नहीं करता। जैसे संविधान धार्मिक समुदाय को अपने अपने स्कूल कॉलेज खोलने का अधिकार देता है। जैसे संविधान के आर्टिकल 30 में भी लिखा गया है कि जितने भी अल्पसंख्यक धार्मिक समुदाय हैं वो चाहे तो अपने धर्म के शैक्षणिक संस्थानों को खोल सकता है। तो कितना अच्छा है ये कि जब संविधान खुद धार्मिक समुदाय को अपने धर्म को आगे बढ़ाने के लिए शैक्षणिक संस्थान खोलने की आज़ादी तक दे रहा है, तो ये तो बहुत अच्छी बात थी जो संविधान में लिखी गई है। अब भारतीय संविधान वर्सेस अन्य देशों के संविधान की हम लोग तुलना कर लेते हैं। अन्य देश में मैं यूएसए की बात करूंगा। भारत का संविधान और यूएसए के संविधान में अंतर क्या है, या यूएसए के संविधान में क्या प्रावधान है और भारतीय संविधान में क्या प्रावधान है, इन दोनों को समझते हैं। अमेरिका में क्या हुआ, अमेरिका का संविधान दोस्तों बहुत पुराना है। अमेरिका का संविधान लगभग 1789 के आसपास लिखा गया था, सत्रह सौ नवासी, बहुत पुराना है। हमारा हमारा संविधान कब लिखा गया, 1949 के आसपास लिखा गया था, तो लगभग ये तो बहुत साल हो गए इसको, इतना पुराना है। अमेरिका के संविधान का जो प्रथम संविधान संशोधन था ना, पहला संविधान संशोधन, इस पहले संविधान संशोधन के द्वारा उनने क्या लिखा, उसमें ये लिख दिया गया कि विधायिका ऐसा कोई कानून नहीं बनाएगी, ऐसा कोई कानून नहीं बनाएगी जो धार्मिक संस्थानों का पक्ष ले।
या विधायिका वहाँ की जो संसद है वो ऐसा कोई कानून नहीं बनाएगी जो धार्मिक स्वतंत्रता को रोकता हो। न तो वो धार्मिक स्वतंत्रता को रोकता हो ऐसा कानून बनाएगी और न ही ऐसा कानून बनाएगी जो धार्मिक संस्थानों का पक्ष लेता हो। इसका मतलब वहाँ का जो विधायिका संसद जो रहेगी, राज्य जो रहेगी, सरकार जो रहेगी, वो धर्म से बिल्कुल अलग रहेगी। धर्म अलग है, राज्य अलग है, वो न पक्ष लेगी और न ही स्वतंत्रता को रोकेगी। चुपचाप आप अपना काम करो, हम अपना काम करेंगे। मतलब विधायिका किसी धर्म को राजकीय धर्म के रूप में घोषित नहीं कर सकती और न ही प्राथमिकता दे सकती है, ये लिखा गया है इसमें। न तो किसी धर्म को राजकीय धर्म के रूप में अधिकारिता दे सकती है और न ही किसी प्रकार का कोई प्राथमिकता दे सकती है। इसका मतलब यूएसए में राज्य और धर्म जो है एक दूसरे के मामले में दखल नहीं दे सकते। ये है यूएसए में ट्रेंड, ठीक है। ये तो हमने समझा यूएसए में कि वहां पर धर्म और राज्य अलग अलग है, एक दूसरे के मामले में इंटरफेयर नहीं कर सकते। अब भारत वर्सेस यूएस में भारत की बात करते हैं। भारतीय धर्म भारतीय धर्मनिरपेक्षता राज्य को धर्म के मामले में हस्तक्षेप करने की छूट देता है। अभी यूएसए में क्या बोला कि धर्म के मामले में राज्य और राज्य के मामले में धर्म दखल, एक दूसरे के मामले में दखल नहीं देते, अलग अलग किया गया है। लेकिन भारत में क्या, भारतीय धर्मनिरपेक्षता राज्य को कुछ मामले में हस्तक्षेप करने का अधिकार देती है। कुछ मामलों में हस्तक्षेप करने का अधिकार देती है, मतलब जैसे छुआछूत के मामले में दे दिया, जैसे वो ट्रिपल तलाक के मामले में दे दिया, जैसे छुआछूत को खत्म करने के लिए हस्तक्षेप, ये समझ में आ गया होगा। नोट ये पढ़ना है कि इस प्रकार अधिकारों के होने अधिकारों के होने का ज्ञान हमें इन अधिकारों के प्रति संवेदनशील बनाता है। मतलब अगर आपको आपके देश में, आप भारत में रह रहे हैं और आपको मौलिक अधिकार के बारे में ज्ञान ही नहीं है, तो फिर आप मौलिक अधिकार के प्रति संवेदनशील कैसे हो जाएंगे? मतलब आप अपने अधिकार मांगेंगे कैसे? आपको अधिकार पता ही नहीं है, आपको अपनी शक्ति पता नहीं है। हमारे देश में ज्यादातर लोगों को नहीं पता कि हमारे अधिकार क्या है। हमको हमारे अधिकार पता होना चाहिए। इसी वजह से बार बार हर एक हर एक बच्चे को अपने जीवन में जब पढ़ता है तो ये मौलिक अधिकार के बारे में जरूर बताया जाता है, क्योंकि अगर आपको अधिकार पता नहीं होगा तो मांगोगे कैसे? आपको पता ही नहीं कि ये आपका है। कोई चीज़ आपकी नहीं है तो आपको जिंदगी भर नहीं पता चलेगा कि ये मेरी थी। इसलिए इस प्रकार अधिकार के होने का ज्ञान हमें अधिकारों के प्रति संवेदनशील बनाता है, इसलिए अधिकारों का ज्ञान होना सबसे जरूरी है। हालांकि अधिकारों का उल्लंघन अभी भी बंद नहीं हुआ है। कितने ही सरकार हस्तक्षेप कर दे या हमारे देश में कितने ही लोग सोच ले कि हम धर्मनिरपेक्ष हैं या सबके साथ समान व्यवहार किया जाएगा, लेकिन फिर भी इस देश में अधिकारों का उल्लंघन आज भी बंद नहीं हुआ। दोस्तों कितनी खतरनाक बात है कि इतना सब कुछ होने के बाद 2022 आ गया, लेकिन फिर भी हम लोग आज भी लड़ रहे हैं अधिकारों को लेकर के। ये हो रहा है, अभी अभी भी अधिकार का उल्लंघन बंद नहीं हो रहा, छुआछूत अभी भी चल रही है, ट्रिपल तलाक भले ही बंद हो गया लेकिन अत्याचार थोड़ी ना बंद हुआ, अभी भी कुछ ना कुछ घटनाएं ऐसी होती रहती हैं।
भारतीय धर्मनिरपेक्षता की बात के अंतर्गत हम लोग एक छोटा सा एग्जाम्पल समझ लेते हैं फ्रांस का। फरवरी 2004 में फ्रांस ने एक कानून जारी किया था। दोस्तों, ये फ्रांस के स्कूलों पर लागू होता है और ये सबसे इसलिए पढ़ना अहम है क्योंकि आज की तारीख में भारत में भी ऐसा कुछ मुद्दा उठा था हिजाब को लेकर के और बुरखा को लेकर के, बड़ा एक मुद्दा चर्चा में आ गया था कर्नाटक राज्य में, जो पूरे भारत में धीरे धीरे फैल गई ये घटना, ये भावना पूरी, और मुस्लिम धर्म को काफ़ी ठेस भी पहुंची इससे। तो मैं बताना चाहूँगा कि स्कूल ऐसा परिसर है जहाँ पर किसी धर्म को कोई तवज्जो नहीं दी जाती। तवज्जो से मतलब ये है कि समर्थन नहीं किया जाता कि किसी धर्म को विशेषतः कोई छूट नहीं मिलना चाहिए, सभी धर्म के लोग समान होना चाहिए स्कूल में। अगर छोटा कोई स्कूल में कोई बच्चा है, दस दसवीं ग्यारहवीं या बारहवीं पढ़ रहा है, मान लो उसकी दाढ़ी आना शुरू हो गई, तो अब ऐसा तो नहीं कि वो दाढ़ी बना के आ जाएगा। वहाँ पर सब लोग क्लीन शेव रहते हैं, रूल मतलब रूल। तो स्कूल बनाते हैं नियम और स्कूल के कानून के हिसाब से सबको चलना पड़ता है। और ये कानून दुनिया में बहुत ठोस कानून देखने को मिलता है फ्रांस में। फ्रांस ने क्या किया, फ्रांस बहुत अच्छा धर्मनिरपेक्ष राज्य है। फ्रांस में किसी धर्म के लोगों को कोई समस्या नहीं होती है, सब धर्म के लोग आराम से रह सकते हैं, बहुत ही लिबरल देश है। लेकिन फिर भी स्कूलों में, स्कूलों के मामले में बहुत स्ट्रिक्ट है वो। उनने 2004 में एक, एक कानून बनाया। इस कानून में उन्होंने क्या प्रावधान किया कि कोई भी विद्यार्थी जो है ना तो वो, चाहे वो इस्लाम, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो ईसाई हो, चाहे वो यहूदी हो, कोई भी धर्म का हो, कोई भी धर्म का जो व्यक्ति है वो ना तो बुर्का, इस्लामी बुर्का, यहूदी टोपी या बड़े बड़े ईसाई वाले जो है वो क्रॉस लगा के आ जाते थे अपने धर्म का प्रचार करने के लिए। ऐसे कोई भी धार्मिक या राजनीतिक चिन्हों, चिन्ह या प्रतीकों को धारण करके स्कूल नहीं आएगा कोई भी बच्चा। अपने धर्म के चिन्हों को, प्रतीकों को धारण करके स्कूल नहीं आएगा। स्कूल की जो यूनिफॉर्म है उसी में आएगा, उसके अलावा है तो भगा देंगे। फ्रांस में रहने वाले बहुत सारे अप्रवासी लोग, अप्रवासी जो दूसरे देश से आए थे, कहाँ से आए थे? ट्यूनेशिया, अल्जीरिया और मोरक्को, ये तीन देशों के लोग बहुत सारे फ्रांस में रहते हैं, क्योंकि उस समय फ्रांस के गुलाम थे ये देश, अल्जीरिया, ट्यूनेशिया और मोरक्को। इन तीनों देशों में फ्रांस ने राज किया था। और बीच में क्या हुआ था कि फ्रांस में जब मजदूरों की कमी आई थी 1960 के दशक में, तो फ्रांस ने इन देशों से मजदूरों को यहाँ पर लेकर के आए थे, वीज़ा दिया था और बहुत सारे लोग वहीं बस गए। उनके बेटे बेटियाँ जब वहाँ पढ़ने जाते तो वो रुमाल बांध के या सिर ढक के जाती थी वो लड़कियाँ। तो क्या हुआ था एक बार कि उन्होंने, अब ये जो है लगातार विद्रोह कर रहे थे कि भाई आप तो गलत कर रहे हैं, हमें धर्म का नाम पे तो आपने आज़ादी दी है, लेकिन ये स्कूलों में ऐसा क्यों कर रहे हैं? तो हुआ क्या था कि फ्रांस में वो लड़कियां, उनकी जो बेटियां थी, अल्जीरिया, ट्यूनेशिया और मोरक्को जो तीन देश है ना, इनके जो लोग थे वहां पर, चाहे वो मुस्लिम हो चाहे ईसाई हो, लेकिन उनके धर्म की मान्यता अलग थी। तो उन्होंने बोला कि भाई आप जाओगे तो उनकी बेटियां जब स्कूल जा रही थी तो अक्सर वो सिर पर रुमाल बांध कर जाती थी, हिजाब जिसको बोलते हैं। तो लेकिन इस नए कानून के लागू होने के बाद उन्हें सिर पर रुमाल बांधने के कार, बांधना मना कर दिया था, लेकिन वो फिर भी जा रही थी, तो उनको स्कूल में प्रवेश नहीं दिया गया, स्कूल से निकाल दिया गया कि जब तक आप रुमाल बांध कर आओगे आपको अलाउ नहीं किया जाएगा। भारत में भी दोस्तों अभी ऐसा वाकया हुआ था कर्नाटक में कि कुछ कुछ लड़कियां जो थी, कुछ छात्राएं जो थी, वो हिजाब पहन करके एग्जाम देने पहुंच गई थी, लेकिन उन्होंने बोला कि भाई एग्जाम देने आओ, वैसे भी स्कूल में आपको हिजाब पहन के आओ, बाहर पहन के आओ, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन स्कूल में अंदर आने से पहले इसको निकाल कर अपने बैग में रख दो, लेकिन अगर आप ऐसा नहीं करोगे, अब उसमें क्या हुआ, थोड़ा राजनीति हो गई थी, अगर ऐसा नहीं करोगे तो आपको एग्जाम देने से वंचित किया जाएगा। दसवीं के एग्जाम में जिस जिस भी क्लास की एग्जाम चल रही थी, कुछ छात्राओं को एग्जाम देने से वंचित कर दिया गया। सरकारी स्कूल की बात है दोस्तों, और वैसे भी स्कूलों में इस तरह की घटनाएं नहीं होना चाहिए, किसी धर्म को अलग से ये प्रायोरिटी नहीं देना चाहिए कि आप ऐसा ही करोगे। सभी धर्म के लोग समान होते हैं वहाँ पर। वैसे में स्कूल में सभी किसी भी धर्म को अलग से अपना धर्म मानने का या ऐसा प्रचार करने का अधिकार बिल्कुल भी नहीं मिलता है। तो धर्म के मामले में स्कूलों को बिल्कुल भी बिल्कुल न्यूट्रल होना चाहिए और अपना नियम बना सकता है। स्कूल परिसर में आप कुछ भी नहीं कर सकते, जैसे स्कूल से बाहर निकलो वापस हिजाब पहन लो, बुर्का पहन लो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन स्कूल में नहीं। ऐसा कुछ वाकया हुआ था जो बहुत ज़्यादा लाइमलाइट में आ गया और देश में बहुत लड़ाई चली उसको लेकर के, भगवाधारी और और मुस्लिमों के बीच में लड़ाई छिड़ गई, राजनीति भी इसमें बीच में आ गई और बहुत मामला बढ़ गया। अभी भी आज भी चल रहा है वो मामला। तो आप लगातार ऐसे मामलों से बचें। आप ये देखिए कि वो सिचुएशन क्या थी, परिस्थिति क्या थी, नहीं तो सरकार खुद आकर के ऐसे मामलों को ख़त्म कर सकती है। लेकिन भाई स्कूलों में, सरकारी दफ्तरों में किसी धर्म को महत्व नहीं दे सकते, तो लिखा है ना। अब क्या है, अगर आपको हमारे वीडियो सीक्वेंस में नहीं मिल रहे हैं तो आप जा सकते हैं हमारी वेबसाइट magnetbrains.com पर। magnetbrains.com पर आपको हमारे वीडियो लेक्चर जो है वो सिक्वेंशियली मिल जाएंगे। ऐसे में आपको करना क्या है, आप जैसे ही इस वेबसाइट को सर्च करोगे आपको मिलेगा CBSE Hindi medium. CBSE Hindi medium के अंतर्गत आप क्या करेंगे, class 8 को क्लिक करेंगे। जैसे class 8 के अंदर पहुंचेंगे आपको विज्ञान, गणित, सामान्य अंग्रेजी और सामाजिक विज्ञान जैसे शिक्षक आपको दिखाई देंगे। आपको इनके नीचे लिखा हुआ वॉच नाउ, यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप वॉच नाउ पर क्लिक करोगे आपको एक विंडो ओपन होती दिखाई देगी, जिसमें आपको जाना कहाँ पर है, आपको जाना है वॉच चैप्टर वाइज वीडियो पे जाइएगा, जहां पर आपको अलग अलग सब्जेक्ट के अलग अलग टॉपिक वाइज, सब्जेक्ट वाइज और सॉरी अध्याय के हिसाब से, आपके चैप्टर के हिसाब से पूरा यहाँ पर डेटा दिया हुआ है। आप चाहे तो जैसे ही क्लिक करोगे, आप इस पर जस्ट क्लिक करिए, आपको ऐसी विंडो खुलती दिखाई देगी और आपको अपना टीचर पढ़ाता हुआ दिख जाएगा। आपको Next Video क्लिक करना है तो आप यहाँ पर से जाकर Next Video देख सकते हैं। एक के बाद एक Next Video कर करके आराम से नोट्स बनाइए, कोई जल्दी नहीं है। दोस्तों मैग्नेट ब्रेन्स आप लोगों के लिए लेकर के आया है हंड्रेड परसेंट मुफ्त शिक्षा, जो कि क्लास छः से लेकर क्लास बारहवीं तक के सभी विद्यार्थियों को दी जा रही है और ये हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यम में दी जाती है। दोस्तों अगर आपको लग रहे हैं हमारे वीडियो बहुत ही अच्छे तो हमारे तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख करके अपने अनुभव जरूर शेयर करें और साथ ही हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, thank you very much.